Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपके अपने English एडुकेटर। एंड फाइनली आज मैं कोई रिकॉर्डेड वीडियोस लेके नहीं आ रही आपके लिए। आज मैं साक्षात आपके सामने लाइव आई हूं आपके सारे डाउट्स वगैरह क्लियर करने के लिए। एंड class 12th के CBSE की जो मेरे English के स्टूडेंट्स हैं, आप लोगों को बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। मैं बहुत सारे भी कमेंट्स वगैरह रीड कर रही थी एंड उसमें दे वर लाइक कोई English पढ़ा दो मैम, बहुत टेंशन हो रही है। अब कोई टेंशन नहीं है, अब मैम लाइव आ गई है, अब सारी टेंशन हमारी ख़त्म हो चुकी हैं। वाई? Because क्यों? क्योंकि अब सब कुछ यहाँ पर मैम आपको लाइव देने वाली है। ओके, तो हम let's see, इसमें हम लोग आप लोगों के हम लोग थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, सब लोग हमारे साथ थोड़ा सा ज्वाइन कर लें। Let's see, yes, Vansh Chauhan is saying good morning ma'am, good morning everybody, good morning, hello, good morning Anil, Aritra Goswami, good morning, hello सबको बहुत सारा गुड मॉर्निंग। हम बहुत पॉजिटिविटी के साथ स्टार्ट करेंगे, कोई टेंशन वेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ओके, क्योंकि अब 3 दिन है हमारे पास एंड इन 3 डेज में हम लोग पूरा ख़त्म कर देंगे। ऑलरेडी हमने सारे चैप्टर्स के explanation, summaries, question and answers, poetic devices, previous year के question papers, sample question papers, हमने कुछ भी नहीं छोड़ा है। We have done everything. But अब लाइव में हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखने वाले हैं आज के हमारे इस सेशन में। आज हम पूरा जो है flamingo फिनिश करने वाले हैं। तो मैंने कुछ इस तरीके से स्केड्यूल किया हुआ है कि आज हम पूरे चैप्टर्स एंड पोएम्स करेंगे flamingo के, कल हम विस्तास के सारे चैप्टर्स देखेंगे एंड परसों that is day after tomorrow we'll be covering all writing section portion and सारा ग्रामर का जो आपका पोर्शन है वो सब कुछ हम कवर अप करने वाले हैं। तो ये 3 डेज में हम मैं आपको सब कवर करा दूंगी और हम कोई पूरा पूरा दिन लाइव नहीं लेने वाले हैं। पूरा पूरा दिन हमें English पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। जितनी देर मैं आपके साथ यहाँ पर अवेलेबल हूँ उतनी देर में मैं सब कवर अप करा दूंगी। एंड उसके बाद जैसे आपको आपको ब्रशअप करना है, कुछ आंसर्स अगर आपको रीड करने हैं, कुछ वर्ड्स अगर लर्न करने हैं कैरेक्टर्स के नाम, तो वो सब आप बैठ के अपना पर्सनल स्टडीज़ में कर सकते हो। अदरवाइज एक्स्ट्रा आपको कुछ भी नहीं करना। ओके, मिहिर डाबगार is asking कि मैम आप लेटर कराने वाले हैं? Yes, day after tomorrow writing skills में मैं पूरा सब कराने वाली हूँ। Letter, notice writing, grammar sessions, everything, invitations, कुछ भी नहीं छोड़ने वाली हूँ, मैं सब कुछ कराने वाली हूँ। आप बिल्कुल टेंशन मत लो। Yes, hello, I am all good, I am all good. And मैं ये चाहती हूँ कि आप सब भी गुड रहें, बिल्कुल टेंशन नहीं लें। ओके, बहुत सारे बच्चे टेंशन में हैं, I don't know why English को लेके इतनी टेंशन में। सब तो हमने कवर अप कर लिया एंड 3 डेज के इस लाइव सेशन में मैं आपको सब कंप्लीट करा दूंगी, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। When Magnet Brains is there, there is no fear. Okay, तो टेंशन की बिल्कुल बात नहीं है। हम बस 2 मिनट्स और वेट करते हैं कि हमारे और स्टूडेंट्स सब ज्वाइन करते जाने, तो let them join, सबको ज्वाइन करने दो and then we start our महा मैराथन। ओके, टेंशन की बिल्कुल कोई बात नहीं है।
शशांक मिश्रा मैम बहुत डर लग रहा है। क्यों डर रहे हो Shashank? There is no need to be afraid भाई, जब मैम यहाँ पर है, मैं आपको पूरा पूरा गारंटी दे रही हूँ कि मैं सब कवर कराने वाली हूँ, तो डरने की कोई बात ही नहीं है। English है यार, मैं तो कह रही हूँ किसी भी सब्जेक्ट में क्यों डरना है, मैं, मैं गारंटी दे रही हूँ बहुत अच्छा करने वाले, तो डरेगा नहीं। अनीशा मैम का कोई भी स्टूडेंट डरने नहीं वाला, दैट्स फॉर श्योर। ओके हाँ, अभी जो ये मैम आप ब्यूटीफुल वाले जो जनता है वो अभी सब भूल जाएं, सारी beauty, beautiful ma'am, hello ma'am, love you ma'am, ये सब अभी सब बाद में, सारा प्यार जितना आपको मुझे दिखाना है वो सब एग्जाम के रिजल्ट्स के बाद आपके अच्छे मार्क्स के फॉर्म में आप मुझे देना। अभी ये सब कुछ भी नहीं करने वाले, ओके। अभी पूरा पूरा ध्यान, पूरा कॉन्सेंट्रेशन यहाँ पे, अदरवाइज फिर नहीं बोलना डर लग रहा है। अभी यहाँ पे मैं लाइव आई हूँ तो सब लोग मेरे साथ यहीं पर आएंगे, okay. Hmm, okay ma'am, reading comprehension का भी प्रैक्टिस करवा दीजिएगा, Babita Sahu is asking. Yes, everything, सब कुछ आपको मिलेगा, आपको डोंट वरी, आपको बिल्कुल मैं कह रही हूँ ना, मैं कोई भी चीज़ नहीं छुड़वाऊंगी, सब कुछ कवर अप करेंगे। आज अच्छे से flamingo करेंगे, फिर कल हम विस्तास करेंगे, फिर हम writing skills, grammar, reading section जो है आपका वो सब कवर अप करने वाले हैं, कुछ भी नहीं छोड़ने वाली हूँ मैं। Okay, I think most of the students have joined, बहुत सारे बच्चों ने हमें ज्वाइन कर लिया है, है ना। आज के हमारे सेशन में हम लोग सारे चैप्टर्स एंड पोएम्स करने वाले हैं flamingo के, यानी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम इन चैप्टर एंड पोएम्स के करने वाले हैं। बेसिकली मैंने आज का जो लाइव सेशन ऐसे सेट करके रखा है कि मैंने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रखे हैं जो हर एक चैप्टर से बिलोंग करते हैं, एंड मैं इस तरीके से एक्सप्लेन करूंगी कि उन क्वेश्चंस के साथ आपकी समरी कवर होती जाएगी, तो आपको पूरा चैप्टर समझ में आता जाएगा और क्वेश्चंस भी साथ में कवर होते चले जाएंगे। तो आपका flamingo तो आज पूरा खत्म है, वो मेरी गारंटी, वो आप मेरे पे छोड़ दो, आप बस अपना पूरा कंसंट्रेशन यहाँ पे रखो, वो मैं कंप्लीट करा दूंगी आपको। यस, एंड में हम डाउट सेशन भी रखेंगे। एमएस भाई जो है हमारे वो पूछ रहे हैं डाउट मैम प्लीज़, तो अभी जैसे ही मैं ये सेशन कंप्लीट करूंगी या ऑन गोइंग सेशन के बीच में अगर कोई डाउट्स होंगे तो वो मैं डाउट्स भी आपके साथ साथ क्लियर अप करती जाऊंगी, और एंड में हम five ten minutes doubt session रखेंगे। Flamingo बुक के चैप्टर्स एंड पोएम से रिलेटेड जो भी आपको डाउट होगा वो आप आज के सेशन में मुझसे पूछ सकते हैं। ग्रामर से रिलेटेड डाउट है, विस्तास बुक से रिलेटेड डाउट है, वो फिर उनके लाइव सेशंस में। आज flamingo के सारे चैप्टर्स एंड पोएम्स को हम पूरा फिनिश करने वाले हैं, उसमें कुछ एक वर्ड भी हम नहीं छोड़ने वाले हैं। तो सब डाउट्स भी मैं क्लियर करती चलूंगी आपके ऑनगोइंग, उसमें आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है बच्चा पार्टी। खुशी पूछ रही है sample paper ma'am, sample papers मैंने सारे करा दिए, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स मैंने सारे करा दिए, जो क्वेश्चन पेपर cbse ने रिलीज किया था एक सैम्पल पेपर वो भी मैंने करा दिया है। तो वो सब आप हमारे वेबसाइट पे जाइए which is W W W dot magnet brains dot com, वहाँ पे आपको सब कुछ मिल जाएगा। ये सब रेडी करके मैंने आपको दे दिया है।
Yes, Ayush Rana ma'am कह रहा है ब्रेक प्लीज। अभी तो we have just started, break मिलेगा आपको बीच में 2 मिनट्स का वाटर ब्रेक, वॉशरूम ब्रेक सब मिलेगा, बट अभी let's start first. Okay, I am just waiting for 2 more minutes ताकि सारे हमारे स्टूडेंट्स जो हैं वो ज्वाइन कर जाए हमारे साथ। English में बिल्कुल नहीं डरना, लोग कह रहे हैं English में डर लग रहा है, मैथ से ज़्यादा डर लग रहा है, कोई डरने की ज़रूरत नहीं, English है, बिग डील है। यहाँ पे Magnet Brains में आप आए हो तो सब बिग डील हो जाता है, कोई बिग डील नहीं है यहाँ पे। ओके, चलो, I think most of the people have joined, काफ़ी people students have joined and, uh, let's start without wasting our time, क्योंकि पूरा दिन थोड़ी English पढ़ोगे आप लोग, दूसरे सब्जेक्ट्स भी तो पढ़ने हैं। अभी English में इतना कोई टेंशन लोड लेने की ज़रूरत नहीं है। Okay, some students are replying कि ma'am I am a new student. तो न्यू स्टूडेंट हो आप Magnet Brains पे, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ पे जो न्यू स्टूडेंट्स हैं या जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग स्टूडेंट्स हैं हमारे चैनल के, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ पर मैं सबके लिए अवेलेबल हूँ, सबको मैं डाउट्स क्लियर करने वाली हूँ। आप दिल खोल के अपने डाउट्स लेके मेरे पास आएंगे एंड में, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। I will be more than merrier to clear up all your doubts. Okay, चलो लेट्स बिगिन नाउ। कोई टिप्स वगैरह होंगी किसी आंसर को लेके तो हम साथ साथ वो करते जाएंगे। Okay Okay, so let's begin with Flamingo book, all chapters and poems. सारे most important questions अब इसमें से करने वाले हैं एंड हर क्वेश्चन के साथ मैं आपको स्टोरी एक्सप्लेन करती जाऊंगी ताकि समरी भी कवर होती चली जाए। Okay, अब जो आपके प्रोज हैं और जो आपके पोएम्स हैं उसमें क्या-क्या आ रहा है इस बुक में, सबसे पहले वो देख लेते हैं। प्रोज यानी जो चैप्टर्स हैं आपके flamingo बुक में, उसमें the last lesson by Alfonso Daudet, lost spring by Anees Jung, deep water by William Douglas, The Rat Trap by Selma Lagerlöf, Indigo by Louis Fischer, Poets and Pancakes by Asokamitran, The Interview जिसके दो पार्ट्स हैं, part 1 and part 2. Part 1 is written by Christopher Sylvester, part 2 is written by, uh, it is an interview with Umberto Eco. So Mukund Padmanabhan जो कि एक इंटरव्यूअर हैं एंड अम्बर्टो इको जो कि एक ऑथर हैं, uh, the name of the book Rose के, इनके बीच में एक इंटरव्यू हुआ है, तो वो सारा क्वेश्चन एंड आंसर वाला सारा पार्ट 2 जाएगा आपका। एंड लास्ट आ रहा है आपका going places which is written by A R Barton. तो ये सारा आपके चैप्टर्स आज हम कवर करने वाले हैं। यहाँ पर कोई भी चैप्टर ऐसा नहीं है जो इस साल डिलीट हो चुका है, तो हमको सारे ही चैप्टर्स पढ़ने हैं। यस, पोएम्स में एक पोएम डिलीटेड है which is an elementary school classroom in a slum, वो आपको नहीं पढ़नी है, वो इस साल के आपके सिलेबस में नहीं है, तो वो हमने इसमें मेंशन नहीं करे हैं उसके questions. Okay, let's wait for 2 more minutes, थोड़े से बच्चे और ज्वाइन हो रहे हैं, थोड़े ज्वाइन हो जाए बच्चे तो it will be good for them.
Okay, चलो maximum students have joined, let's start. Okay okay, first question हमारा देखते हैं। What shows M Hamel's love for the French language? अब क्लियरली ये जो आपका फर्स्ट चैप्टर है द लास्ट लेसन, उसमें से ये क्वेश्चन गिवन है कि ऐसी क्या चीज़ दिखती है एम हैमिल को। अगर हम देखें एम हैमिल कौन थे वो मैं सब बताऊंगी कि एम हैमिल का प्यार हमें फ्रेंच लैंग्वेज के लिए कैसे दिखता है कि मिस्टर हैमिल या एम हैमिल फ्रेंच लैंग्वेज को बहुत प्यार करते हैं। तो स्टोरी जो है कुछ इस तरीके से स्टार्ट होती है कि सिचुएशन वॉर की है। वॉर चल रही है किसके बीच में? फ्रांस एंड जर्मनी के बीच में। उस ज़माने में जर्मन्स को हम प्रशियंस कहते थे या प्रशिया कहते थे, तो चैप्टर में प्रशिया या प्रशियंस वर्ड यूज्ड है, ओके, जिन्हें आज के टाइम पे हम जर्मनी कहते हैं। तो प्रशियंस एंड फ्रेंच पीपल के बीच में वॉर थी जिसमें प्रशियंस जो थे वॉर में जीत गए थे। अब अल्फांसो, अब जो अल्सेस एंड लॉरेन नाम के दो डिस्ट्रिक्ट्स थे जो कि फ्रांस में थे, वहाँ पर एक नोटिस लगवा दिया गया था, वहाँ पर ये एक ऐलान, एक डिक्लेरेशन कर दी गई थी कि आज के बाद यहाँ पर कोई भी फ्रेंच लैंग्वेज नहीं पढ़ेगा। क्यों? क्योंकि अब जर्मन्स जो हैं वो जीत गए, तो यहाँ पे जर्मन लैंग्वेज पढ़ाई जाएगी। अब एक स्कूल है जहाँ पर मिस्टर हैमिल फ्रेंच लैंग्वेज के टीचर हैं, उन्होंने 40 इयर्स तक उस स्कूल में फ्रेंच पढ़ाई है। And Franz, F R A N Z, Franz नाम का ये एक बच्चा है जो कि उन्हीं का स्टूडेंट है। अब फ्रांस को ना फ्रेंच लैंग्वेज बिल्कुल पढ़ना पसंद नहीं है, मिस्टर हैमिल भी उनको बिल्कुल पसंद नहीं कि हमेशा चिल्लाते हैं, डांटते हैं, बहुत स्ट्रिक्ट टीचर है। यस, तो वो क्या करता है, उनको हमेशा इग्नोर करने की कोशिश करता है। लेकिन एक दिन उन्होंने उसको होमवर्क दिया कि तुम पार्टिसिपल्स पर ये होमवर्क कर कर आओगे, उसने नहीं किया। अब उसने होमवर्क भी नहीं किया और वो स्कूल के लिए बहुत लेट भी है। अब दौड़ा भागा जा रहा है स्कूल के लिए, जल्दी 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 इंजॉय करते हुए, और होमवर्क भी नहीं करा है। लेकिन अब उसने क्या किया, अब उसने देखा कि यार बहुत भीड़ हो रखी है, नोटिस बोर्ड के पास में बहुत भीड़ है, और ये वो नोटिस बोर्ड है जहाँ पर कोई ऑफिशियल नोटिस जो है वो हमेशा आता है। उसने देखा नोटिस है भाई क्या है, अब वो ना वेट नहीं कर पाया वहाँ पर कि मैं रुकूँ और नोटिस पढ़ूँ, because he was already getting late for the school. जाता है अपने स्कूल पहुंचता है, देखता है आज क्लास बिल्कुल शांत है। यूजुअली क्लास बहुत नॉइजी होती है, बच्चे बहुत शोर करते हैं, डिस्टर्बेंस करते हैं, लेकिन today's class was very quiet and still. M Hamel जो थे वो अटायर कौन सा पहने हुए थे, एक फॉर्मल अटायर पहने हुए थे। यूजुअली जब कोई स्पेशल ओकेजन होता है उस दिन वो पहनते हैं, तो आज जो टीचर थे वो ऐसा अटायर पहनकर आए थे। एंड क्लास में स्टूडेंट्स तो थे ही थे, और जो लास्ट की बेंचेस थी वो सारे विलेजर्स यानी अल्फांजो, अल्सेस एंड लॉरेन नाम के जो दो डिस्ट्रिक्ट्स थे उनके विलेजर्स के साथ पूरे भरे हुए थे लास्ट के पूरे बेंचेस। अब उसको लगा कि भाई ये क्या हो रहा है, आज तो बहुत अनयूजुअल सा साइट देख रहा हूँ मैं स्कूल में। चुपचाप जाके वो बैठ गया, तो ताकि मतलब क्योंकि वो होमवर्क तो करके नहीं आया। एंड फाइनली उसको मिस्टर एम हैमिल बहुत सैड टोन में सबको बताते हैं कि French language is the most beautiful language ever in the world.
हम लोग ने फ्रेंच पर ध्यान नहीं दिया, हमारी मदर टंग पर ध्यान नहीं दिया, लेकिन आज जो मेरा फ्रेंच लैंग्वेज का लेसन है, ये आज लास्ट लेसन है, मैं यहाँ से जा रहा हूँ और आज के बाद आपको यहाँ पे जर्मन लैंग्वेज पढ़नी पड़ेगी। Long live our French language. और ये जब सुना फ्रांस इस बच्चे ने, उसको बहुत रिग्रेट फील हुआ, बहुत बुरा फील हुआ कि हमने हमारी लैंग्वेज पर कभी ध्यान नहीं दिया, हमने हमारी मदर टंग पर कभी ध्यान नहीं दिया, और आज जब हम लोग को जर्मन, जर्मनी लैंग्वेज, जर्मन पढ़ने को बोला जा रहा है, फोर्स किया जा रहा है, तो आज हमें हमारी लैंग्वेज की वैल्यू समझ में आ रही है। यस, तो वो बहुत ही मतलब दुखी हो गया, उसे समझ में नहीं, उसे लग रहा था मैं पूरी बुक एक बार में पढ़ लूँ। एम हैमिल के लिए सडनली उसकी लाइकिंग स्टार्ट हो गई, वो पहले उनको पसंद नहीं करता था एंड ऑल। तो ये सब होता है। तो मिस्टर हैमिल जाते जाते बताकर जाते हैं कि आपको अगर इन, अ, अ, जेल में से निकलना है, इस जर्मन्स और इन जर्मन्स के जेल में से निकलना है, तो अपनी मदर टंग, अपनी फ्रेंच लैंग्वेज को कभी मत भूलना, क्योंकि ये वो लैंग्वेज ही है, ये आपकी भाषा ही है जो आपको इनके, अ, जो, अ, जो इनका रूल है, इनकी, इनका जो ये ऑपरेशन है आपके ऊपर, उससे आपको बचा के रखेगी हमेशा। तो आप जीत सकते हो जर्मन से कैसे, अपनी लैंग्वेज पर कंट्रोल पाके, आपकी भाषा ही है जो आपको सबसे जीत दिलाएगी। Okay, so this was all about the chapter. अब क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है कि भाई एम हैमिल का जो प्यार था फ्रेंच लैंग्वेज के लिए वो हमें कैसे दिखता है, व्हाट शोज, हमें कैसे दिखता है कि यार मिस्टर हैमिल जो है फ्रेंच लैंग्वेज को बहुत प्यार करते हैं। So let's check the answer. M Hamel had taught the French language in the school for 40 years and was overwhelmed with emotions when he realized that the villagers would not be able to learn it anymore. He wanted them to preserve the language with them, thus showing his love for the language. तो मिस्टर हैमिल जो थे, एम हैमिल जो थे, उन्होंने ये फ्रेंच लैंग्वेज उस स्कूल में कितने साल तक पढ़ाई है, 40 इयर्स, यानी उन्होंने अपनी पूरी उम्र निकाल दी, 40 साल उस स्कूल में ये फ्रेंच लैंग्वेज पढ़ाते पढ़ाते। एंड जब उन्हें ये रियलाइज़ हुआ, जब उन्हें ये समझ में आया कि हमारे गांव के जो लोग हैं, जो हमारे विलेजर्स हैं, अब कभी भी फ्रेंच लैंग्वेज नहीं पढ़ पाएंगे क्योंकि अब इनको जर्मन लैंग्वेज पढ़नी पड़ेगी, बिकॉज जर्मनी वॉर में जीत गया है, Prussia has won the war. तो वो बहुत ओवरवेल्म्ड हो गए इमोशन से, यानी उनके अंदर बहुत मिक्स्ड फीलिंग्स आने लगी। He was angry also, he was sad also, he was मतलब पूरी मिक्स्ड फीलिंग्स इमोशन से ओवरवेल्म हो गए, बिल्कुल भर गए वो कि अब कोई फ्रेंच लैंग्वेज यहाँ पर नहीं पढ़ पाएगा। वो चाहते थे उन सब विलेजर्स, उन सब बच्चों से ये बोलना, ये कहना कि अपनी लैंग्वेज को, अपनी भाषा को प्रिजर्व करके रखो, जितना हो सके बचा के रखो, लैंग्वेज लर्न करो, अपनी भाषा को छोड़ना मत। और दस इससे हमें क्या दिखता है, showing his love for the language. और इससे हमें ये पता चलता है कि वो फ्रेंच लैंग्वेज को बहुत लव करते हैं, क्योंकि एंड में उन्होंने ये भी कहा था long live French language because French is the most beautiful language in the world. इस दुनिया की सबसे खूबसूरत भाषा फ्रेंच लैंग्वेज है। तो ये एम हैमिल के ही वर्ड्स थे। ओके, सो ये वाला क्वेश्चन होता है। अब इस क्वेश्चन से रिलेटेड या इस चैप्टर से रिलेटेड अगर किसी को कोई डाउट है तो आई एम हियर, आप पूछ सकते हो साइमल्टेनियसली, साथ साथ आप पूछ सकते हो।
सेंट्रल आइडिया, आप पूछा जा रहा है कि सेंट्रल आइडिया क्या है चैप्टर का। सेंट्रल आइडिया यही है कि अपनी मदर टंग को आप प्रिजर्व करके रखिए, चाहे आप फ्रांस में रहते हो, जर्मनी में रहते हो, इंडिया में रहते हो, अपनी लैंग्वेज बोलना लिखना आपको आनी चाहिए। You should have power and control over your language, क्योंकि कभी ये टाइम अगर आ गया कि आपको अपनी लैंग्वेज छोड़ के दूसरी लैंग्वेज पढ़ना पड़ेगा तो you will be their slaves, आप उनके गुलाम बन के रह जाएंगे अगर आपको अपनी भाषा ही नहीं आएगी, आपको उनकी लैंग्वेज लर्न करनी पड़ेगी। Okay okay, all clear, okay very good. चलो आगे बढ़ते हैं। Next question, describe Mukesh as an ambitious person. अब मुकेश एक कैरेक्टर है किस चैप्टर का? Lost Spring, which is written by Anees Jung. तो लॉस्ट स्प्रिंग चैप्टर का ये बच्चा है मुकेश। अब स्टोरी इस तरीके से चलती है कि जो हमारी ऑथर होती हैं जिनका नाम है अनीस जंग, वो जाती हैं एक जगह पर, यस, और वो जगह होती है फिरोजाबाद। अब फिरोजाबाद एक ऐसी जगह है which is famous for bangle making, चूड़ियाँ बनाने का बिजनेस होता है वहाँ के। हर एक फैमिली मेम्बर जो है, हर एक परिवार जो है इसी बिजनेस में इन्वॉल्व है। इनफैक्ट उनकी पूरी जनरेशन, उनकी पूरी पीढ़ियाँ जो है बैंगल मेकिंग में इन्वॉल्व है। अब होता क्या है, अनीस जंग इस बच्चे से मिलती है <clears throat> और इस बच्चे से पूछती है कि तुम्हें क्या बनना है, तो वो कहता है कि मुझे मोटर मैकेनिक बनना है। तो वो कहती है कि do you know how to drive a car, car चलाने आती है? तो वो बहुत कॉन्फिडेंटली बिल्कुल आंखों में आंखें डाल के ऑथर के कहता है कि I will learn to drive car, मैं कार चलाना सीख जाऊंगा। यानी उसे आता नहीं है लेकिन वो सपना देख रहा है कि मुझे मोटर मैकेनिक बनना है। तो समहाउ, अ, जो ऑथर होती हैं अनीस जंग, उनको बहुत बुरा लगता है। क्यों? क्योंकि उनका पूरी फैमिली, फिरोजाबाद की हर एक फैमिली जनरेशन्स बाय जनरेशन्स जो है ये सब बैंगल मेकिंग के बिजनेस में इन्वॉल्व है। और यहाँ तक कि उनके बड़े बूढ़े बुजुर्ग बच्चे फैमिली, हर एक फैमिली मेम्बर बैंगल मेकिंग में। अब बैंगल मेकिंग अगर आपको बनानी है, बैंगल्स अगर आपको बनानी है तो आपको ग्लास फर्नेस में काम करना पड़ता है। ग्लास फर्नेस यानी कांच की भट्टी। यहाँ पर काम करना बहुत इलीगल है छोटे बच्चों के लिए क्योंकि अंदर बहुत हाई टेम्परेचर होता है और बहुत डिम लाइट होती है, तो बच्चों को बहुत कम लाइट, कम रोशनी में काम करना पड़ता है, बैंगल्स बनानी पड़ती है, जिससे उनकी आई साइट तक चली जाती है। और उनकी फैमिली के जितने बड़े बुजुर्ग हैं उनकी आई साइट्स ऑलरेडी जा चुकी थी because of this bangle making business, क्योंकि बहुत डिम लाइट्स में फर्नेसेस में काम करना पड़ता है। और चाहकर भी ये लोग अगर बोलें कि चलो हम बैंगल बिजनेस नहीं करते, कुछ और करते हैं, तो ये एक विशियस सर्कल में फंसे हुए हैं, क्योंकि जो रॉ मटेरियल इनको प्रोवाइड करते हैं बैंगल्स बनाने के लिए, वो इनको क्या करते हैं, डेटर बना देते हैं, कर्जदार बना देते हैं। ये लोग उनसे खरीदते हैं क्रेडिट पे, यानी, अ, अभी बोलते हैं हम बाद में पैसे दे देंगे या कुछ भी पैसे स-, कम पैसों में, या फिर अभी बोल देते हैं बाद में देंगे पैसे, उससे बैंगल खरीद लेते हैं और बैंगल का रॉ मटेरियल खरीद लेते हैं बेसिकली। तो वो क्या हो जाते हैं, इनके कर्जदार बन जाते हैं, डेटर बन जाते हैं। फिर ये लोग क्या करते हैं, इन्हीं से बैंगल्स बनाई हुई खरीदते हैं और बहुत हाई प्राइजेस पे बेचते हैं। तो कहीं ना कहीं ये लोग जनरेशन बाय जनरेशन कर्जदार ही बन चुके हैं इन रॉ मटेरियल वालों का या इन मैन्युफैक्चरर्स का। ओके, तो पोएम में, सॉरी uh, चैप्टर में ये बोला गया है कि स्प्रिंग, स्प्रिंग सीजन यानी एक ऐसा सीजन जिसमें न्यू फ्लावर्स उगते हैं, यस, uh, नए ट्रीज ब्लूम होते हैं, ट्रीज पे नए लीव्स आते हैं। तो स्प्रिंग्स यहाँ पर बोला गया बच्चों को कि ये जो बच्चे हैं जो अभी फूल की तरह खिल रहे हैं, बड़े हो रहे हैं, ये अब लॉस्ट हो गया, ये कहीं ना कहीं खो गया है, क्योंकि ये बच्चों के ऊपर अपनी फैमिली को चलाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी आ गई है, इतनी कि इनकी आईसाइट भी जा रही है इस बैंगल मेकिंग के बिजनेस की वजह से। बच्चों के आंखों में ड्रीम्स हैं, सपने हैं कि उनको मोटर मैकेनिक बनना है, सब करना है, लेकिन कहीं ना कहीं ये शायद फ्यूचर में पॉसिबल होते हुए नहीं दिख रहा, क्योंकि वहाँ उनके गाँव में कोई कार नहीं है। सेकेंडली वहाँ पर चाह के भी वो लोग इस लोन, इस डेट के, इस कर्ज में से बाहर नहीं आ पाते, जिसकी वजह से पूरी फैमिली अल्टीमेटली हर जनरेशन जो है उनकी बैंगल मेकिंग में इन्वॉल्व है। ओके, अब आपको डिस्क्राइब करना है कि जो बच्चा मुकेश था ये एम्बिशियस पर्सन कैसे था। एम्बिशियस पर्सन वो पर्सन होता है जो अपने एम्बिशंस, अपने गोल्स, अपने फ्यूचर को लेके बहुत ज़्यादा सोचता है। Okay, let's check the answer. Mukesh is an ambitious person because he wants to become a motor mechanic by breaking free from the vicious circle of generations of families being involved in bangle making. अब मुकेश एक एम्बिशियस पर्सन है because यानी क्योंकि वो क्या बनना चाहता है, he wants to become a motor mechanic by breaking free from the vicious circle of generations of families. तो उनकी जो फैमिलीज हैं जनरेशन से, पीढ़ियों से किसमें फंसी हुई है, एक विशियस सर्कल, एक ऐसा घेरा जिसमें वो लोग फंस चुके हैं, चाह के भी बाहर नहीं निकल सकते, उनको चाह के भी मतलब वो कुछ और करना चाहें तो वो नहीं कर सकते, उनको बैंगल्स का ही बिजनेस करना पड़ेगा ताकि पैसे कमा कमा के कर्ज अपने चुकाते जाएं। अब जैसे जैसे कर्ज चुकाते जाते हैं, लेकिन बैंगल भी बन रही है, बैंगल के लिए रॉ मटेरियल चाहिए, अगेन यहाँ से कर्ज पूरा करते हैं और नए कर्जदार बन जाते हैं जब रॉ मटेरियल खरीदते हैं। तो इस सर्कल, कंटिन्यूस सर्कल में वो लोग फंसे हुए हैं। तो मुकेश इस विशियस सर्कल, इस जहरीले सर्कल से बाहर निकलना चाहता है और एक मोटर मैकेनिक बनना चाहता है। He has the courage to dream to becoming a motor mechanic, thus breaking free from destiny. तो उसके अंदर एक करेज है, एक हिम्मत है कि नहीं, मुझे मोटर मैकेनिक बनना है, मुझे बैंगल मेकिंग के बिजनेस में नहीं जाना, और इसलिए he wants to break free from this destiny. यानी जो वो फंसा हुआ है इसमें, इस, इस फंसे हुए इस डेस्टिनी का जो ये जाल है, यानी किस्मत का ये जो जाल है, इसको तोड़ के बाहर निकलना चाहता है और एक मोटर मैकेनिक बनना चाहता है। तो this all, these all things shows that he was an ambitious person. Okay, अब इस चैप्टर से रिलेटेड कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं मुझसे। क्वेश्चन पूछ रहे हैं what do you mean by ambitious. Ambitious इंसान, एम्बिशियस पर्सन वो पर्सन होता है जो फ्यूचर को लेके, अपने करियर को लेके बहुत एम्बिशंस होते हैं, उसके अंदर सपने होते हैं, ड्रीम्स होते हैं, एक गोल होता है कि हाँ मुझे बड़े होकर ये गोल अचीव करना है। That is an ambitious person. उसके अंदर एम्बिशन है कुछ करने के लिए।
Okay, all clear, fine, ठीक है, ठीक है, नो डाउट, ठीक है, सबको क्लियर है, आगे बढ़ते चले जाते हैं। Next question, what handicap did Douglas suffer from, how did he overcome that? अब ये जो क्वेश्चन है ये पढ़ के हमें क्लियरली समझ में आ रहा है कि जो आपका चैप्टर है डीप वाटर, उसमें से ये चा-, अ, क्वेश्चन गिवन है और जो इसके राइटर हैं, ऑथर हैं, वो है विलियम डगलस। ओके, क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि what handicap did Douglas suffer from. अब हैंडीकैप का मतलब क्या होता है? A circumstance, a circumstance which makes progress difficult. एक ऐसी सिचुएशन, एक ऐसा सर्कमस्टांस आ जाता है जिसमें आप कोई कोशिश कर रहे हो, कुछ प्रोग्रेस करने की कोशिश कर रहे हो, लेकिन वो प्रोग्रेस मुश्किल हो रही है आपको करने के लिए। यस, कहीं ना कहीं आप बहुत लाचार हो, आप हैंडीकैप्ड हो। ओके, कि आप कोशिश कर रहे हो लेकिन वो कोशिश नाकामयाब हो रही है, you are feeling handicapped. Okay, तो ऐसी क्या लाचारी थी जिससे हमारे राइटर, पोए-, अ, जो ऑथर हैं विलियम डगलस, वो उससे सफ़र कर रहे थे और कैसे उन्होंने इस लाचारी, इस हैंडीकैपनेस से ओवरकम कर पाए, उभर के बाहर आ पाए। तो स्टोरी कुछ इस तरीके से होती है, जब राइटर छोटे बच्चे होते हैं, कुछ टू थ्री इयर्स के होते हैं, तो वो कैलिफोर्निया के एक बीच पर अपने फादर के साथ जाते हैं खेलने के लिए। एंड वहाँ पे सडनली एक बहुत बड़ी वेव आई और उनके ऊपर से होके चली गई, मतलब वो पूरा डूब ही गए थे उस वेव में। तो ये वो टाइम है जब से उनके मन में एक पानी को लेके डर, फेयर फ्रॉम वाटर स्टार्ट हो गया था, जिसकी वजह से वो कोई भी अच्छे अच्छे वाटर स्पोर्ट्स नहीं कर पाते थे, फिशिंग के लिए नहीं जा पाते थे, जो उनको सब वाटर रिलेटेड स्पोर्ट्स अच्छे लगते थे। अब वो थोड़े बड़े हुए तो उन्होंने सोचा कि चलो मैं एक स्विमिंग पूल जाता हूँ, वहाँ पे प्रॉपर ट्रेनर से सीख लेता हूँ कि कैसे स्विमिंग करते हैं। वाई एम सी ए एक एरिया होता है, वहाँ पे वो स्विमिंग सीखने जाते हैं। थोड़े दिन वो गए, स्विमिंग सीखी उन्होंने। अब एक दिन सडनली क्या होता है, वो स्विमिंग क्लास पहुँचे एंड उन्होंने देखा वहाँ पर कोई नहीं था। वो शायद जल्दी आ गए थे, अभी कोई पहुँचा ही नहीं था। एंड अभी थोड़ी देर उन्होंने सोचा कि मैं काम करता हूँ, मैं अभी अकेले पानी में नहीं जाता हूँ because he was afraid of water, अभी ट्रेनर भी नहीं आया है, तो सोचा कि चलो मैं पूल के साइड में बैठ जाता हूँ। जैसे ही वो वहाँ बैठे, अभी थोड़ी ही देर हुई थी बैठे हुए, एक bruiser kind of a boy आया जो बहुत मस्क्यूलर था, एटीन ईयर्स का था and he was looking very smart क्योंकि अच्छे मसल्स वसल्स थे। और जैसे ही वो आया, he started bullying the writer. उसने मज़े लेने स्टार्ट कर दिया और बोला, hey skinny, how do you be if you, how do you feel if you will be ducked, यानी स्किनी मतलब ए पतले लड़के, कैसा लगेगा तुझे अगर हम तुझे डक कर दें, यानी पानी में ज़ोर से डुबो दें। और ऐसा बोल के उसने राइटर को, विलियम डगलस को <clears throat> पानी में डुबो दिया, धक्का दे दिया। वो बहुत डर गए और वो बिल्कुल पानी में झटपटाने लगे क्योंकि वो पानी के अंदर चले गए। एक पॉइंट ऐसा आया कि उनकी सोचने की शक्ति ख़त्म हो गई क्योंकि वो पानी के अंदर थे, स्विमिंग आती नहीं थी।
उन्होंने सोचा कि चलो ठीक है, मैं जैसे ही बॉटम पे पहुंचूंगा यानी स्विमिंग पूल के फ्लोर पे पहुंचूंगा, मैं ज़ोर से एक जंप करूंगा ताकि मैं ऊपर की तरफ आ जाऊं, तो सरफेस पे आ जाऊंगा, कोई मुझे देख लेगा तो मुझे बचा लेगा। उन्होंने कोशिश करी लेकिन उनकी सारी कोशिशें नाकामयाब गई और वो ऊपर तक नहीं आ पाए। समहाउ एक पॉइंट ऐसा आया कि उन्हें लगने लगा कि मेरे लंग्स आज बर्स्ट हो जाएंगे, उनका माइंड नम होने लगा, उनको डेड लाइक फीलिंग आने लगी। तो ये जो इस तरीके के, फिर बाद में उनको आके किसी ने बचा लिया था, फिर ये जो एक्सपीरियंसेस थे ये डर बैठता गया, पानी को लेकर डर बैठता गया। लेकिन ऑन the other hand उनको फिशिंग करना, बोटिंग करना, कनूइंग करना, वाटर स्पोर्ट्स करना बहुत अच्छे लगते थे। उन्होंने सोचा कि मैं कब तक इस डर के साथ जीता रहूँगा, कब तक अपने डिज़ायर्स, अपनी इच्छाओं को पूरा नहीं करूँगा। उसने एक ट्रेनर लिया और ट्रेनर ने उसको प्रॉपर पर्सनल ट्रेनिंग देना स्टार्ट करी। एंड इस बार वो बड़े हो गए और ये जो ट्रेनर है उनको लेक्स में, बड़े-बड़े वाटर बॉडीज़ में स्विम कराता है। और फाइनली सीखते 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 एक दिन ऐसा आया कि उन्होंने अपना वो लाइफ जैकेट उतार के बड़े से रिवर में, लेक फ्रंट पूरा जाके स्विम करके वापस आ गए। तो स्टोरी की थीम ये निकलती है, स्टोरी का मेन मॉरल ये निकलता है कि जो मौत का डर है वो ज़्यादा डेंजरस है कि अरे मौत आ जाएगी, डेथ आ जाएगी, डेथ आ जाएगी। एक बार अगर आप डेथ को एक्सपीरियंस कर लो तो देन एवरीथिंग इज फिनिश। क्योंकि उन्होंने वो डेथ एक्सपीरियंस करी थी जब उनको स्विमिंग पूल में उस बच्चे ने धक्का दिया था, उन्होंने वो डेथ का एक्सपीरियंस किया हुआ है। तो वो कहते हैं डेथ का जो डर है वो ज़्यादा डेंजरस है, डेथ के बाद तो कुछ भी नहीं, आपको कुछ फील ही नहीं होगा। यस, तो वो कहते हैं इस डर से ओवरकम करना है, इस डर से उभर के आपको ऊपर आना है, तभी आप लाइफ में सक्सेसफुल हो पाएंगे। अब अगर क्वेश्चन देखें कि क्या लाचारी विलियम डगलस सफ़र करते थे और कैसे उस, उन्होंने इससे ओवरकम किया, उभर के आए, तो यही हैंडीकैप था कि वो पानी से बहुत डरते थे एंड उन्होंने इस डर से उभर के जब आए, स्विमिंग सीखी, अकेले कोशिश करी, तब उन्होंने ओवरकम किया। The handicap that troubled Douglas was his fear of water, which he developed after a traumatic experience in pool. This deprived him of the basic joys of life. तो ये जो हैंडीकैप, ये जो लाचारी थी जो डगलस सफ़र करते थे, उस ये चीज़ उनको बहुत ट्रबल करती थी, कहीं ना कहीं बहुत परेशान करती थी। और ये क्या थी? फियर ऑफ वाटर, पानी का डर, जो कहाँ से डेवलप हुआ था, कहाँ से आ गया था, एक बहुत ट्रोमैटिक एक्सपीरियंस था उनका स्विमिंग पूल में जब बच्चे ने उनको धक्का दिया था, तब से ये डर बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। और इसकी वजह से जो लाइफ के बेसिक जॉयज़ होते हैं, फिशिंग करना, स्विमिंग करना, बोटिंग करना, इन सब से वो डिप्राइव थे, कहीं ना कहीं इससे वंचित हो गए थे। He overcame his fear by gradually exposing himself to water with the help of an instructor who taught him to swim. तो उन्होंने कहा मुझे इस डर से ओवरकम करना है, उभर के बाहर आना है। तो उन्होंने क्या किया, खुद को पानी में एक्सपोज किया, यानी खुद को पानी की तरफ वापस लाना स्टार्ट किया। एक इंस्ट्रक्टर रखा अपने लिए जिन्होंने उसको बहुत अच्छे से स्विम करना सिखाया।
He eventually conquered his fear and swam in various places to challenge himself and overcome his fear completely. तो उन्होंने अपने इस फियर को कॉन्कर किया, अपने इस फियर से जीत के बाहर निकले और अलग-अलग जगह, अलग-अलग लेक्स, रिवर्स में स्विमिंग करने अकेले जाते थे ताकि वो खुद को चैलेंज कर पाए, खुद को चुनौती दे पाए कि देखता हूँ मैं कैसे यहाँ से वहाँ स्विमिंग अकेले नहीं कर सकता हूँ। तो इस तरीके से वो अपने आप को चैलेंजेस देते थे और अपने डर से कम्प्लीटली, पूरी तरीके से वो ओवरकम हो गए, यानी उभर कर बाहर आ गए। ओके, अब इस क्वेश्चन से रिलेटेड अगर किसी को कोई डाउट है तो please ask. Yes, please ask. I'm waiting for the doubts. Yes, कोई पूछ रहा है YMCA का स्विमिंग पूल का फुल फॉर्म क्या है, तो it's Young Men's Christian Association, ये इसका फुल फॉर्म है। नो डाउट, क्लियर, ओके। तो YMCA का मैंने फुल फॉर्म बता दिया, दो तीन लोगों को डाउट था। यंग मेंस क्रिश्चियन एसोसिएशन, ये वहाँ पे YMCA swimming pool का फुल फॉर्म था। बाकी इसके अलावा there are no doubts, everything is all clear. आगे बढ़ते हैं। Okay, next question, what do we learn about the crofter's nature from the story The Rat Trap? तो क्लियरली यहाँ तो क्वेश्चन में गिवन ही है कि ये क्वेश्चन किस स्टोरी में से, किस चैप्टर में से है, द रैट ट्रैप में से ये स्टोरी है, ये क्वेश्चन है। तो क्रॉफ्टर के बारे में हम क्या सीखते हैं, हमें क्या पता चलता है स्टोरी द रैट ट्रैप में से। अब क्रॉफ्टर कौन है पहले तो हम ये देखेंगे। An owner of a small farm या फार्मर, एक छोटे से फार्म का जो मालिक होता है या जो एक छोटा सा फार्मर होता है, हल्का फुल्का छोटा सा जो फार्मर होता है उसे हम क्रॉफ्टर कहते हैं। अब स्टोरी कुछ इस तरीके से जाती है कि एक पर्सन होता है, ये रैट ट्रैप सेलर होता है। रैट ट्रैप यानी चूहादानी, ओके, जिसमें चूहे पकड़ते हैं। तो ये रैट ट्रैप सेलर होता है और ये बहुत गरीब होता है, इसका इस दुनिया में कोई नहीं होता, इसका कोई घर भी नहीं होता। हर दिन इसको एक जगह ढूंढनी पड़ती है रात में कि हाँ मैं रात को सो सकता हूँ, क्योंकि इसके पास घर नहीं, ही इज़ अ वेगाबॉन्ड, इधर उधर भटकता रहता है। ओके, होता यह है कि ये रैट ट्रैप सेल करता है एंड क्योंकि सिर्फ रैट ट्रैप बेच के इसका सर्वाइवल नहीं होता तो ये छोटी मोटी चोरियाँ भी करता है एंड बेगिंग यानी भीख भी माँगता है। अब सडनली एक दिन क्या होता है, ये घूमते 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 एक क्रॉफ्टर एक फार्मर के घर पहुँच जाता है। फार्मर भी बहुत लोनली है, बहुत अकेला है इस दुनिया में, उसका कोई वाइफ बच्चे फैमिली कोई नहीं है। तो ये जाता है कि मुझे आज रात के लिए यहाँ ठहरने दे दो भाई, घर तो है नहीं इसका।
क्रॉफ्टर ने उसको वेलकम किया, कहता है ठीक है आ जाओ। ये वहाँ पर आ जाता है एंड, अ, क्रॉफ्टर इसको पॉरेज खाने के लिए देता है, शाम का खाना खाने के लिए देता है और इससे बातचीत करता है, क्योंकि क्रॉफ्टर भी अकेला है तो किससे बात करे, अभी बंदा मिल गया तो इससे बात करना स्टार्ट कर देता है। एंड देन ही सेज कि मैं काओ का जो मिल्क होता है वो बेच के पैसे कमाता हूँ और कल ही देखो मैं थर्टी क्रॉनर्स जो है, थर्टी क्रॉनर्स जो मैं अमाउंट है, पैसे जो है कमा के आया हूँ और मैं ना इस जगह पर रख देता हूँ सेफली। अब क्रॉनर भी देखो आप कि उसकी कितनी वो है कि वो एक स्ट्रेंजर को बता रहा है कि मैं कहाँ पर एक मनी रखता हूँ अपने, लेकिन वो लोनली है, बातों बातों में उसने बता दिया। अब नेक्स्ट डे क्रॉफ्टर सुबह अपना काम के लिए निकल जाता है, rat trap, rat trap seller जो है अभी सो ही रहा होता है। उसने देख लिया कि पैसे यहाँ रखे हैं और जैसे ही उसको मौका मिला वो चोरी करके जंगल की तरफ भाग गया ताकि कोई उसे पकड़ ना पाए। अब जंगल में भागते भागते एक पॉइंट ऐसा आता है कि वो भटक जाता है, जंगल में गुम हो जाता है। अब वो सोचता है कि अब मैं यहाँ पे भटक गया, अब मैं कहाँ जाऊँ। चलते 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 वो एक फर्नेंस की तरफ पहुँचता है। एक राम्स जो आयरन वर्क्स करके एक जगह होती है, एक भट्टी होती है, आयरन वायन वहाँ पे लोहे का काम होता है, वहाँ पहुँचता है। वहाँ जाके वो सो जाता है। अब सडनली रात हो जाती है और वहाँ पे जो आयरन वर्क्स का मालिक होता है, जो आयरन मास्टर होता है, वो आता है और वो सोचता है अरे ये तो मेरा कोई पुराना फ्रेंड है, ये तो कैप्टन स्टेल है, मेरा पुराना फ्रेंड। तो वो बोलता है, मन में सोचता है यार मैं तो कैप्टन स्टेल हूँ नहीं, ये मुझे क्यों बोल रहा है। तो उसकी दाढ़ी वाड़ी बियर्ड इस तरीके से थी, तो आयरन मास्टर गलती से उसको क्या समझता है, कैप्टन स्टेल समझता है। वो कहता है ठीक है भाई, पहले कहता है नहीं नहीं मैं आपके घर नहीं चलूँगा, क्योंकि वो उसको अपने घर चलने के लिए इनवाइट करता है, क्रिसमस का टाइम है कि भाई घर चलो, यहाँ पे क्यों सो रहे हो आप, आप घर चलो हमारे। तो वो कहता है रैट ट्रैप सेलर नहीं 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 मुझे नहीं चलना ये वो, और फिर नहीं चाहता है वो, क्योंकि उसको डर भी लगता है भाई कि मैं कैप्टन स्टेल हूँ थोड़ी, कैसे चले जाऊँ। फिर अगले दिन आयरन मास्टर की डॉटर जिसका नाम होता है एडला विलमैनसन, वो आती है बढ़िया फर वाला कोट वोट पहन के इसको इनवाइट करने कि आप मेरे फादर के फ्रेंड हो, आप तो कैप्टन स्टेल हो, आप यहाँ पे क्यों रहे हो, आप घर चलो। एंड एडला ने बहुत काइंडनेस दिखाई तो वो उसके साथ घर चले गया। अब सब डिनर टेबल पे बैठे तो बोला कि आप नहा के आओ, अच्छे से फ्रेशन अप होके आओ, तो फिर हम डिनर स्टार्ट करते हैं। अब ये रैट ट्रैप सेलर जाता है, बियर्ड वगैरह दाढ़ी वाड़ी बना के आता है डिनर टेबल पे बैठने के लिए। तो एडला और आयरन मास्टर दोनों ही बहुत ज़्यादा शौक हो जाते हैं कि अरे ये तो वो इंसान है ही नहीं, ये तो कैप्टन स्टेल है ही नहीं, ये तो कोई और ही स्ट्रेंजर है। तो एडला ने कहा चलो ठीक है, अब ये आ गया है बंदा घर पे, क्रिसमस का टाइम है, फेस्टिवल का टाइम है, आज क्रिसमस ईव है, यानी आज क्रिसमस ईव है माने कल क्रिसमस है, आज क्रिसमस का एक दिन पहले का दिन है। बोला आज खाना वाना खाओ, हमने बनाया है, अब तुम क्रिसमस के मौके पे आए हो तो ऐसे मत जाओ। वो भी बैठ गया, खाना खाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट डे क्रिसमस होती है एंड वो चला जाते हैं, आयरन मास्टर और उसकी डॉटर एडला दोनों चर्च चले जाते हैं क्रिसमस प्रेयर्स के लिए। अब ये घर पर उठता है और क्योंकि एडला ने इसके साथ इतनी काइंडनेस करी तो उसने क्या किया, एक रैट ट्रैप रखा, उसमें एक नोट लिखा कि मैं ये थर्टी क्रोनर्स नोट जो मैंने चुराए थे ये मैं रख के जा रहा हूँ और ये क्रॉफ्टर को प्लीज़ पहुँचा देना, और ये जो रैट ट्रैप है ये मेरी तरफ से तुम्हारे लिए एडला एक गिफ्ट है, क्रिसमस का प्रेजेंट है। और लास्ट में उसने साइन क्या किया, कैप्टन स्टेल का। अब वहाँ पे जब वो लोग चर्च में होते हैं तो उन्हें कोई वहाँ पर बताता है कि अरे एक स्ट्रेंजर है, वो थर्टी क्रोनर्स क्रॉफ्टर के चोरी करके भगाए और किसी के घर में रह रहा है। एडला और उसके फादर दोनों शौक हो जाते हैं, कहते हैं वो गॉड ये तो वही है जिसको हमने घर में रहने की जगह दी और पता नहीं उसने क्या क्या चुरा लिया होगा। वो घर जाते हैं तो उन्हें ये नोट और गिफ्ट मिलता है। तो इस और फिर ये रख के रैट ट्रैप सेलर जा चुका होता है। तो स्टोरी की थीम, स्टोरी का जो मॉरल है वो ये निकलता है कि अगर आप काइंड हो, अगर आपका अच्छा बिहेवियर है किसी से, तो रिटर्न में भी आपको kindness and good behaviour and honesty ही मिलेगी। एडला के काइंड बिहेवियर से एक चोर एक अच्छे इंसान में कन्वर्ट हो गया, उसने चोरी किया हुआ पैसा रख दिया। अगर वो वहीं पर उसको बोल देती अरे तुम तो कैप्टन स्टेल हो ही नहीं, मत करना डिनर करने यहाँ मत बैठना, धक्के मार के अपने घर से निकाल देती, तो वो क्या करता, वो चोर चोरी अपनी कंटिन्यू रखता। लेकिन उसको इतनी रिस्पेक्ट दी, उसको इतना अच्छे से ट्रीट किया, काइंड बिहेवियर किया, तो एक नेगेटिव इंसान भी पॉजिटिव इंसान में ट्रांसफॉर्म हो गया, यानी कि चेंज हो गया। तो आपकी काइंडनेस किसी को भी चेंज कर सकती है। This is the main story. Okay, अब आपको क्रॉफ्टर के नेचर के बारे में क्या पता चलता है स्टोरी द रैट ट्रैप से, वो पढ़ते हैं। The crofter was a lonely person without wife or child. He was happy to get someone to talk to in his loneliness. He was also generous and trusting person because he hosted the peddler for a night and even showed him where he had kept his money. तो क्रॉफ्टर जो था बहुत लोनली, बहुत अकेला पर्सन था, क्योंकि उसकी कोई वाइफ नहीं थी और कोई बच्चे नहीं थे, कोई फैमिली नहीं थी वो उसकी। और जैसे ही उसने देखा कि अरे कोई मेरे घर पे आया है, एक रात रुकने के लिए बोल रहा है, तो वो कहीं ना कहीं हैप्पी हो गया, खुश हो गया कि चलो मेरे इस अकेलेपन खालीपन में मेरे से कोई बात करने के लिए हो गया। वो बहुत जेनरस था, बहुत ट्रस्टिंग पर्सन था। He was a generous and a trusting person, क्योंकि उसने एक स्ट्रेंजर को होस्ट किया कि आओ बैठो, खाना खाओ, रात रुक रहे हो तो चलो शाम का खाना पॉरेज भी खा के जाओ, क्योंकि और क्योंकि उसने उसकी हेल्प करी कि आप रुक भी सकते हो और खाना भी उसको दिया, और यहाँ तक कि ये भी बता दिया कि भाई वो अपने पैसे, कमाए हुए पैसे जो लाया है वो कहाँ रखता है। तो इतना एक, एक पर्सन जिसको वो जानता भी नहीं उस पर बहुत ओवर ट्रस्ट कर गया वो। तो ये सारी चीज़ें हमें क्रॉफ्टर के बारे में पता चलती हैं इस चैप्टर से। क्वेश्चन इस तरीके से भी टर्न होके ट्विस्ट होके आ सकता है, write the character sketch of the crofter. तो यही कैरेक्टर स्केच है उसका कि उसके ये ये क्वालिटीज़ हैं। ओके, अब इस चैप्टर में से किसी को कोई डाउट हो तो please ask, I am here.
Okay, someone is asking कि मैम क्रॉफ्टर वाज इनडिस्क्रीट। तो इनडिस्क्रीट का मतलब क्या होता है? हैविंग, शोइंग और proceeding from too great a readiness to reveal things that should remain private और सीक्रेट। एक ऐसा इंसान जिसको अपनी वो सारी प्राइवेट चीज़ें नहीं बतानी चाहिए लोगों को, जो जैसे पैसों से रिलेटेड कोई बात हो गई, तो यस हम कह सकते हैं कि Crofter was an indiscreet person, क्योंकि वो वो सारी चीज़ें रिवील कर गया रैट ट्रैप सेलर के सामने जो नहीं करनी चाहिए थी। तो yes we can say that. एक और चीज़ पूछी जा रही है कि वेगाबॉन्ड क्या होता है, तो वेगाबॉन्ड आपका कीवर्ड है, चैप्टर में भी वर्ड यूज़ किया गया है। वेगाबॉन्ड का मतलब होता है एक ऐसा पर्सन जो भटकता है, वॉन्डर करता है from one place to another, उसका कोई घर बार नहीं होता, वो एक जगह से दूसरी जगह भटकता है, दैट इज अ वेगाबॉन्ड। तो वेगाबॉन्ड वर्ड अब याद रखिए, क्यों? क्योंकि वो इस चैप्टर का कीवर्ड है। तो वेगाबॉन्ड वाले सारे डाउट्स क्लियर हो गए हैं आप लोगों के, ठीक है। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एडला विलमैनसन पूछ रहे हैं मुझसे, तो she was kind, she was, uh, respectful, um, she was very generous, yes, uh, she was a good cook, क्योंकि क्रिसमस ईव का जो भी खाना बनाया था एडला ने खुद अपने हाथ से बनाया था, yes, and, uh, she was a trusting person जिसने ट्रस्ट भी किया, यस। तो these are the characteristics of Edla. How Edla changed peddler, Edla का जो काइंड बिहेवियर था, जो उसकी अच्छाई थी, उसने एक पेडलर को, एक बुरे इंसान, एक चोर को अच्छे इंसान में कन्वर्ट कर दिया कि नहीं यार, ये मेरे साथ इतने अच्छे से ट्रीट कर रहे हैं, मेरे साथ इतने अच्छे से इन्होंने बिहेव किया, तो मैं इनके घर से कुछ चोरी करके नहीं जाऊंगा, बल्कि मैं रख के ही जाऊंगा जो भी मैंने चुराया है, ताकि वो पहुंचा दें। और rat trap as a gift दे के गया एडला को। What is porridge? Porridge यानी दलिया, शाम का जो खाना होता है, थोड़ी सी लिक्विड सी होती है, that is a porridge. Khichdi, daliya, that is a porridge. Okay, no doubts? कोई डाउट्स इसमें अब आगे हैं? नहीं है, no doubts, clear, everybody is clear with this question. आगे बढ़ते हैं। Okay, next question, what does Gandhi refer to as a conflict of duties? ये क्वेश्चन पढ़ के हमें समझ में आता है कि जो आपका इंडिगो चैप्टर है उसमें से आपका ये पूरा क्वेश्चन है। तो Gandhi refer to conflict of duties से क्या मतलब है? अब गांधी जी क्या होते हैं, वो चंपारण जाते हैं शेयर क्रॉपर्स की मदद करने के लिए। क्यों? क्योंकि वहाँ पर प्रॉब्लम हो जाती है। होता यह है कि जो लैंड होता है वहाँ पर, वहाँ पर एक लैंड में काम करते थे कौन? फार्मर्स काम करते थे, जो शेयर क्रॉपर्स होते थे वो काम करते थे। अब ये लैंड के ओनर्स ब्रिटिशर्स होते थे, वो कहते थे कि आप इंडिगो नाम का क्रॉप ग्रो करो और इसका 15% या मोस्ट ऑफ द शेयर हमें दो। तो इससे क्या हो रहे थे, शेयर क्रॉपर्स एक्सप्लॉइट हो रहे थे, उनका कोई फ़ायदा नहीं हो रहा था, मतलब जितना कमाया उतना ब्रिटिशर्स को दे दिया, ये सीन हो रहा था उनका। तो गांधी जी यहाँ पर चंपारण के शेयर क्रॉपर्स की मदद करने आए थे। अब जब वो मदद करने आए तो इस प्रॉब्लम के बारे में और पता लगाया उन्होंने कि भाई क्या दिक्कत है, क्या प्रॉब्लम है सब। तो वो इसके लिए मोतीहारी गए जो कि चंपारण का कैपिटल है। वहाँ उन्होंने पता लगाया कि भाई क्या दिक्कत है, बताओ कैसा क्या। तो वहाँ के जो ब्रिटिश ऑफिशियल्स थे उन्होंने गांधी जी से कह दिया कि आप तो बाहर के हैं, आप तो आउटसाइडर हैं, हम आपको अपनी घर की बातें या अपने शहर की बातें क्यों बताएँ, तो आपको नहीं बताएँगे। अब ठीक है, गांधी, गांधी जी वापस मोतिहारी चले गए वहाँ पे और इन्वेस्टिगेट करने लग गए शेयर क्रॉपर्स के केस के बारे में। अब सडनली उनको पता चलता है कि पास ही के गांव में एक शेयर क्रॉपर को बहुत बुरी तरीके से मारा पीटा गया है ब्रिटिशर्स द्वारा। तो वो मदद करने ही जा रहे होते हैं और रास्ते में उनको पुलिस सुपरिटेंडेंट का एक मैसेंजर मिलता है जो कि उनको क्या बताता है कि अभी के अभी आपको कोर्ट से ऑर्डर आया है कि आप मोतिहारी चंपारण जो भी है चंपारण छोड़ के चले जाइए। और गांधी जी ने कोर्ट का ऑर्डर मना कर दिया, खारिज कर दिया, कह दिया कि मैं नहीं जाऊंगा, मैं यहाँ पर आया हूँ मदद करने शेयर क्रॉपर्स की, तो मैं मदद करूँगा। उसी वक्त कोर्ट से ही वॉज समन्ड, यानी कोर्ट से उनको बुलावा आया, उनको वापस कोर्ट में अपीयर होना पड़ा कि आपकी हिम्मत कैसे हुई कि आपने कोर्ट का ऑर्डर ठुकरा दिया, तो आपको कोर्ट में आना पड़ेगा। अब क्योंकि गांधी जी वहाँ शेयर क्रॉपर्स की मदद करने आए थे तो शेयर क्रॉपर्स का भारी सपोर्ट मिला हुआ था उनको, एंड कोर्ट रूम के बाहर पूरे शेयर क्रॉपर्स जो है भीड़ में खड़े हो गए थे। इतने लोग हो गए थे कि ब्रिटिशर्स को डर लग गया कि इन लोगों को अगर हम मैनेज नहीं कर पाए तो ये हम पर ही अटैक कर देंगे, और अगर गांधी जी को जेल में डाला तो अगेन ये लोग हम पे अटैक करेंगे क्योंकि गांधी जी इनकी मदद करने आए हैं। तो गांधी जी ने वहाँ पर कहा कि मैं कन्फ्लिक्ट ऑफ ड्यूटीज़ में हूँ, यानी जो मेरी ड्यूटी है, पहली ड्यूटी मेरी क्या है, मेरी ड्यूटी है कि मैं तो एक गवर्नमेंट ऑफिशियल हूँ तो मैं लॉ ब्रेकर नहीं बनना चाहता, मेरी ड्यूटी है कि मैं I should not be a law breaker, लेकिन मैंने लॉ ब्रेक किया, मैंने कोर्ट के ऑर्डर को नहीं माना। लेकिन दूसरी मेरी ड्यूटी एक ह्यूमन बीइंग की है, इंसानियत के नाते भी है कि मैं यहाँ जो आया हूँ, मैं आया हूँ यहाँ पर चंपारण के शेयर क्रॉपर्स की मदद करने, तो मैं मदद करके ही जाऊँगा। तो मैं कन्फ्लिक्ट ऑफ ड्यूटीज़ में हूँ, यानी मैं एक असमंजस में, एक मुसीबत में हूँ कि भाई मैं कौन सी ड्यूटी करूँ, या तो मैं शेयर क्रॉपर्स की मदद ना करूँ और एक गवर्नमेंट ऑफिशियल होने के नाते कोर्ट का ऑर्डर मान के यहाँ से चला जाऊँ, या एक इंसान होने के नाते मेरी ये ड्यूटी बनती है कि मैं यहाँ के शेयर क्रॉपर्स की मदद करूँ। तो एक पॉइंट ऐसा आया था कि वो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ ड्यूटीज़ में थे, मुसीबत में थे कि मैं क्या करूँ। तो उन्होंने फाइनली अपनी ह्यूमैनिटेरियन बेसिस पर ड्यूटी अपनाई कि मैं मदद करूँगा शेयर क्रॉपर्स की, और उन्होंने करी भी, और उनको 25% शेयर दिलवाया वापस ब्रिटिशर्स से, और ब्रिटिशर्स ने उनकी गलती भी मानी। Okay, let's check the answer.
Gandhi told the court that he was involved in a conflict of duties. That is, he must not set a bad example by breaking the law by refusing to comply with the eviction order. But he must also render humanitarian and national service for which he had come to Champaran. तो गांधी जी ने कोर्ट से कहा कि भाई मैं तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ ड्यूटी में पड़ गया हूँ, यानी मुझे समझ में नहीं आ रहा कि अपनी कौन सी ड्यूटी पूरी करूँ मैं। पहली ड्यूटी तो मेरी ये है कि भाई मैं कोर्ट का जो ये एविक्शन ऑर्डर था कि आप चंपारण छोड़ के चले जाओ, ये ऑर्डर को कंप्लाई कर जाऊँ यानी मान जाऊँ, और अगर मैं नहीं मानता हूँ तो मैं I am breaking the law, मैं कानून तोड़ रहा हूँ और मैं सबके सामने एक बैड एग्जाम्पल, एक गलत उदाहरण सेट कर रहा हूँ। But he must also render humanitarian and national service. वो कह रहा है कि फिर भी नेशनल सर्विस, अपनी मदद तो मुझे देनी ही है, इंसानियत के नाते मुझे चंपारण के शेयर क्रॉपर्स की मदद करनी ही है, और मैं जिस काम के लिए चंपारण आया हूँ वो तो मैं करके ही जाऊँगा, इन शेयर क्रॉपर्स की मदद करे बिना मैं यहाँ से नहीं जाऊँगा। तो ये कंफ्लिक्ट ऑफ ड्यूटीज थी गांधी जी की। Okay, next question, describe the makeup room of the Gemini Studios as described by the author. अब ये जो क्वेश्चन है क्लियरली पोएट्स एंड पैनकेक्स नाम का जो आपका चैप्टर है उसमें से ये क्वेश्चन गिवन है। और उसमें होता क्या है, जेमिनी स्टूडियोज होता है। स्टूडियो हम सबको पता है एक ऐसा स्टूडियो जहाँ पे मूवीज पिक्चरें बनती हैं, प्रोडक्शन हाउस होता है, यस। तो हर, अ, स्टूडियो में एक मेकअप डिपार्टमेंट भी होता है, एक मेकअप रूम भी होता है जहाँ पर एक्टर्स एंड एक्ट्रेसेस का मेकअप किया जाता है। तो बताया जा रहा है कि जो हमारे ऑथर हैं इस चैप्टर के, जिनका नाम है अशोका मित्रन, पूछ रहे हैं हमसे क्वेश्चन में कि जेमिनी स्टूडियोज जहाँ पे मूवीज बनती हैं वहाँ के मेकअप रूम को अच्छे से डिस्क्राइब करो, और वैसे ही डिस्क्राइब करो जैसा हमारे ऑथर अशोका मित्रन ने चैप्टर ने डिस्क्राइब किया कि बताया है कि कैसा है। तो होता ये था कि, अ, बहुत ही फनी सी स्टोरी है कि पोएट्स एंड पैनकेक्स में ये जेमिनी स्टूडियोज होता था, वहाँ पे ट्रक भर भर के पैनकेक नाम का ये मेकअप का ब्रांड आता था, और वो लोग क्या करते थे, मेकअप रूम में सारे एक्टर्स एंड एक्ट्रेसेस को पूरा मेकअप पैनकेक पोत पोत के थोप थोप के लगाते थे। और पोएट कहते हैं यहाँ पे जो चा-, राइटर है हमारे ऑथर, वो कहते थे कि किसी भी डिसेंट लुकिंग पर्सन को, किसी भी अच्छे दिखने वाले इंसान को ये मेकअप मैन बहुत गंदा भूत बना देते थे, लिटरली घोस्ट बना देते थे, रेड रेड पैनकेक ऐसे लगा के। और जो मेकअप रूम हुआ करता था वहाँ पे बहुत सारी इनकैंडेसेंट लाइट्स लगी हुई थी, यानी ऐसे बल्ब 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 लगे हुए थे जिससे बहुत हीट निकलती है। तो ऑलरेडी बहुत सारा मेकअप उनके मुंह पे थोप दिया जाता था, गंदा मेकअप करते थे मेकअप मैन वहाँ पे, और इन हीट वाली लाइट्स की वजह से एक्टर्स एंड एक्ट्रेसेस को बहुत प्रॉब्लम होती थी। हर जगह मिरर्स लगे हुए थे मेकअप रूम में। यस, इस तरीके से डिस्क्रिप्शन बताई थी।
The makeup room of the Gemini Studios looked like a hair cutting salon with incandescent lights. तो जो मेकअप रूम था जेमिनी स्टूडियोज का, वो मेकअप रूम, मेकअप रूम कम एक हेयर कटिंग सैलून यानी एक नाई की दुकान ज़्यादा लगती थी, जहाँ पे इनकैंडेसेंट लाइट्स थी, यानी full of heat, heat produce करने वाले वो बल्ब जो होते हैं वो लगे हुए थे। The lights placed at all angles around half a dozen mirrors made the room very hot. अब हाफ अ डजन, डजन मतलब 12 एंड हाफ अ डजन मतलब 6, तो हर जगह से छः छः मिरर्स लगे हुए थे और हर जगह लाइट्स ही लाइट्स लगी हुई थी ये इनकैंडेसेंट वाली, जिसकी वजह से जो पूरा मेकअप रूम हो जाता था बहुत गर्म हो जाता था, बहुत हॉट हो जाता था इन बल्ब्स एंड लाइट्स की वजह से। It was so hot that, uh, so hot there that the people whose makeup was done there were subjected to a fiery misery. इतना गर्म होता था वहाँ पर कि जिन लोगों का, जिन एक्टर्स एंड एक्ट्रेसेस का वहाँ पर मेकअप किया जाता था, तो उनका वहाँ पर ऐसा लगता था कि भाई वो लोग फेयरी मिजरी में हो गए हैं। Now what is a fiery misery? Very bright and burning state of discomfort. तो जब बहुत ब्राइट लाइट होती है, बहुत जलन महसूस होती है मुंह पे, बहुत गर्म फील होता है आपको एंड एक डिस्कम्फर्ट की स्टेट आ जाती है, यानी आपको बिल्कुल कंफर्टेबल नहीं लग रहा, वो फ्योरी मिजरी होता है। तो जिनका मेकअप किया जाता था वहाँ पे एक्टर्स का, एक्ट्रेसेस का, ऐसा उनको क्या सब्जेक्ट किया दिया जाता था, क्या बोला जाता था, भाई फेयरी मिजरी, आप तो इतना मेकअप लगा हुआ है, वो भी इतना गंदा सारा, और फिर वो लाइट्स भी ऐसी, पूरा कमरे में भी पूरा हीट भर गई है, तो आप तो फेयरी मिजरी में ऐसा लग रहा है आप आग में से ही निकल के आ रहे हो। Okay, so this was all about this question. Next question, explain the concept of interstices in our lives as given by Umberto Eco. तो ये जो क्वेश्चन है आपका क्लियरली किस में से है, द इंटरव्यू नाम के चैप्टर में से है, जिसमें मुकुंद पद्मनाभान जो कि इंटरव्यू ले रहे हैं, इंटरव्यूअर हैं, किसका इंटरव्यू ले रहे हैं, अम्बर्टो इको का, जो कि कौन है, एक बुक के राइटर हैं। इनकी book the name of the rose बहुत फेमस हो गई थी, जिसकी मिलियंस ऑफ कॉपीज बिकी थी, इस वजह से इनका इंटरव्यू लिया जा रहा है। अब होता क्या है, जब मुकुंद पद्मनाभान पूछते हैं अम्बर्टो इको से कि आप इतने सारे काम कैसे कर लेते हैं, लोग बोलते हैं आप मल्टीटास्किंग हैं, तो 24 घंटे तो हमें भी मिले, आपको भी 24 आवर्स ही मिले, लेकिन आप इतने प्रोडक्टिव कैसे हैं, आप इतना काम कैसे कर लेते हैं। तो अम्बर्टो इको कहते हैं कि मेरे पास एक कॉन्सेप्ट है इंटरस्टाइसिस का। इंटरस्टाइसिस का मतलब होता है एम्प्टी स्पेसेस, खाली जगह, यानी आपकी लाइफ में इन 24 घंटों में बहुत सारे इंटरस्टाइसेस आएंगे, बहुत सारे खाली टाइम, फ्री टाइम आएगा जब आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे होंगे। मैं इन इंटरस्टाइसेस को, इन एम्प्टी गैप्स ऑफ टाइम को यूज़ कर लेता हूँ।
कहो अगर आप मेरे घर नीचे से ऊपर आ रहे हो, यानी आप फर्स्ट फ्लोर से थर्ड फ्लोर पे आ रहे हो, आप एलिवेटर में हो, लिफ्ट में हो, आप आ रहे हो, तो मैं आपका वेट नहीं करूँगा, उतनी देर में तो मैं एक आर्टिकल लिख दूंगा। तो मैं इस तरीके से अपना टाइम यूटिलाइज करता हूँ। इंटरस्टाइसेस यानी इन एम्प्टी स्पेसेस, खाली समय, फॉल्स टाइम, जो फालतू टाइम हमें दिन में मिलता है, पूरे दिन में जब जब मिलता है, इसे यूज़ करता हूँ। इसीलिए मेरा, मैं बहुत प्रोडक्टिव हूँ और लोगों को लगता है मैं मल्टीटास्किंग हूँ, लेकिन मैं मल्टीटास्किंग नहीं हूँ, मैं सिर्फ इन खाली स्पेसेस को यूज़ करता हूँ। That's it. तो अम्बर्टो इको का आंसर देखते हैं। Umberto Eco explained that we have a lot of empty spaces in our, uh, empty spaces of time in our lives, which he calls interstices. For instance, if we are waiting to meet someone, we are free. This is an interstice or an empty space. He is able to be a prolific writer because he works during these empty spaces. तो अम्बर्टो इको ये एक्सप्लेन करते बताते हैं कि उनकी लाइफ में और हम सब की लाइफ में बहुत सारा एम्प्टी स्पेस ऑफ टाइम है, यानी बहुत खाली फालतू टाइम बहुत सारा मिलता है। इस टाइम को वो इंटरस्टाइसेस कहते हैं। फॉर इंस्टेंस यानी फॉर एग्जाम्पल, अगर हम किसी का वेट कर रहे हैं, कोई मिलने आने वाला है हमसे, हम इंतज़ार कर रहे हैं उसका, तो यानी हम वेट कर रहे हैं, यानी हम फ्री हैं, हम खाली बैठे हैं, इस खाली टाइम को यूटिलाइज करो आप। तो इन इंटरस्टाइसेस को, या जिसको हम एम्प्टी स्पेसेस कहते हैं, वो कहता है कि मैं एक प्रोलिफिक राइटर, प्रोलिफिक मतलब प्रोडक्टिव एंड क्रिएटिव, मैं इतना प्रोडक्टिव, इतना क्रिएटिव राइटर सिर्फ तभी बन पाया हूँ क्योंकि मैं इन एम्प्टी स्पेसेस में, इस फ्री टाइम में काम करता हूँ, अपने समय को वेस्ट नहीं करता हूँ, बर्बाद नहीं करता हूँ। कहो आप एक क्यू में, एक लाइन में खड़े हुए हैं, बस का वेट कर रहे हैं, तो आप उतनी देर में किसी को मेल कर दो, मैसेज कर दो, अपने टाइम को यूटिलाइज करो। So this was all about this question. Next, why did Jancy discourage Sophie from entering thoughts about the sports star Danny Casey? अब ये जो आपका क्वेश्चन है किस चैप्टर में से है? गोइंग प्लेसेस। इसमें होता क्या है, एक गर्ल होती है, उसका नाम होता है सोफी। ये एक टीनेज गर्ल है। अब जैसे टीनेजर्स हमको पता है इमेजिनेशंस की दुनिया में चलते हैं, हर चीज़ इमेजिन करते हैं, हर चीज़ ख्यालों की दुनिया में चलते हैं। रियलिटी एंड प्रैक्टिकलिटी उनको कम समझ में आती है, कितना ही पेरेंट्स समझा ले उनको। यस, तो सोफी भी इस टाइप की बच्ची थी और इसकी एक फ्रेंड थी जैंसी। अब ये दोनों गर्ल्स स्कूल से घर वापस लौट रही हैं, दोनों ही आपस में बात कर रही हैं, दोनों बिस्किट फैक्ट्री में काम करती हैं और गरीब हैं। तो सोफी जैंसी से कहती है कि यार मुझे ना, अ, एक एक्ट्रेस बनना है, मुझे ना, अ, एक बुटीक खोलना है। तो वो कहती है कि तुम्हें पता है कितने पैसे लगते हैं? जैंसी उससे कहती है, समझाती है कि तुम्हें पता है कितने पैसे लगते हैं उसमें? तो कहती है ठीक है मैं एक एक्ट्रेस बन जाऊंगी, पैसे कमा लूँगी और फिर मैं अपना एक बुटीक खोल लूँगी। तो जैंसी उसको रियलिटी समझाती है कि ऐसा पॉसिबल नहीं है, हर चीज़ के लिए पैसा लगता है, हम लोग अभी तो बिस्किट फैक्ट्री में काम करते हैं, हम बहुत गरीब हैं। तो कहीं ना कहीं जैंसी जो है इसकी फ्रेंड है, टीनेजर है, लेकिन वो रियलिटी बताती है इसको।
वो उसके आइडियाज़ को, इसके व्यूज़ को सपोर्ट नहीं करती है। अब सोफी क्या करती है, इसको डैनी कैसे के बारे में बताती है, जो कि, अ, इसको नहीं बताती, मतलब वो कहीं ना कहीं डैनी कैसे को बहुत पसंद करती है। ये एक आयरिश फुटबॉलर है, एक सेलिब्रिटी है। वो इमेजिन करने लगती है और वो मुझे कहीं मिलेगा कनाल के पास में, नदी के नहर के पास में हम मिले थे, वो आया था मुझसे ऐसा बोल रहा था। फिर अपने बड़े भाई जियोफ को भी ये सब बताती है, घर पे बताती है। कोई इसकी बात पे विश्वास नहीं करता क्योंकि दिस इज़ इम्पॉसिबल। ये सब इसकी काल्पनिक कहानी है, ख्याली बुलाव पुलाव है जो ये अपने माइंड में पका रही है। ओके, तो जैंसी इसकी फ्रेंड समझदार थी, वो कहीं ना कहीं सोफी को डिस्करेज करती थी कि भाई तुम जो ये स्पोर्ट्स स्टार नाम का, स्पोर्ट्स स्टार जो कि डैनी कैसे है, इसके ख्यालों में मत रहो क्योंकि ये वेस्ट ऑफ टाइम है, वो नहीं मिलने वाला तुमसे। Okay, Jancy was a realist and not a day dreamer like Sophie. She discouraged Sophie from entering thoughts about the sports star Danny Casey because she knew that her dreams were far from reality. तो जैंसी एक रियलिस्ट थी, यानी रियलिटी में बिलीव करती थी, प्रैक्टिकलिटी में बिलीव करती थी। वो सोफी की तरह एक डे ड्रीमर यानी दिन में सपने देखने वाली लड़की नहीं थी। वो कहीं ना कहीं सोफी के इन थॉट्स को डिस्करेज करती थी, यानी बिल्कुल भी बढ़ावा नहीं देती थी और बिल्कुल एंटरटेन नहीं करती थी उसके इन विचारों को। ये स्पोर्ट्स स्टार डैनी कैसे के बारे में कि वो आएगा, मुझसे मिलेगा, फिर हम सैटरडे को घूमने जाएंगे, ऑल these things इसके माइंड में सिर्फ ख्याली पुलाव था। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं she knew, Jancy knew that her dreams were far from reality. Jancy को पता था कि उसके सपने रियलिटी से, सच्चाई से बहुत दूर हैं, कोसों दूर हैं। सोफी को अपने इन थॉट्स को कंट्रोल करना पड़ेगा और रियलिटी में जीना पड़ेगा। तो चैप्टर का, अ, मोटिव यही निकलता है कि आपको रियलिटी में रहना है, अपनी प्रैक्टिकल लाइफ को देखो और उस हिसाब से चलो। ये ख्याली पुलाव बना के सिर्फ टाइम वेस्ट होना और खुद को दुखी करना है। जैसे सोफी ने एंड में दुखी कर दिया, वो कैनाल के पास वेट करती रह गई कि अभी डैनी कैसे आएगा मुझसे मिलने, क्योंकि उसने ऐसा इमेजिन किया था कि वो आया था और मुझसे कह रहा था कि मैं तुमसे मिलूंगा, बट ये सिर्फ उसकी इमेजिनेशंस थी, ये रियलिटी नहीं थी। ओके, अब यहाँ पे आपके सारे चैप्टर्स जो है flamingo बुक के वो फिनिश होते हैं। मैंने चैप्टर्स एक्सप्लेन करते करते साथ ही साथ आपको समरी भी पूरी एक्सप्लेन कर दी है। अगर चैप्टर से रिलेटेड आपको कोई डाउट्स है तो आप पूछिए, otherwise we'll start with the poetry section. Ma'am, do we have to remember all the names of rivers in deep water chapter? Deep water chapter में रिवर्स के नाम मत याद करिए, बस एक दो नाम आप याद कर लीजिए लिखने के लिए, और फिर आप एटसेट्रा भी लिख सकते हैं। You can just keep in mind, but आपको सारी रिवर्स के नाम लर्न करने की ज़रूरत नहीं है। Okay, Pranjal Sharma is saying yes ma'am, complete, कोई डाउट्स नहीं है। ओके, What is the real meaning of the metaphor? Metaphor का मतलब क्या होता है? जब आप दो चीज़ों को आपस में कंपेयर करते हो और ये दोनों चीज़ें एक दूसरे से बिल्कुल भी रिलेटेड नहीं है, उसे हम कहते हैं कि यहाँ पर मेटाफर नाम का पोएटिक डिवाइस या लिटरेरी डिवाइस यूज़ हुआ है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं कैट को कंपेयर कर दूँ मैं टीवी से, तो कैट एक एनिमल है और टीवी एक नॉन लिविंग थिंग है, दोनों का कोई मेल मिलाप नहीं है, कोई कहीं से दोनों रिलेटेड नहीं है। तो जब दो अनरिलेटेड चीज़ों को आप आपस में कंपेयर करते हो, दैट इज़ अ मेटाफर। और कभी ऐसा आपको किसी लाइन में दिखे कि दो अनरिलेटेड चीज़ें यूज़ हो रही हैं, that means it's a metaphor. Okay, पूछा जा रहा है द रैट ट्रैप क्वेश्चन में मेटाफर कैसा लग रहा है रैट ट्रैप चैप्टर में। रैट ट्रैप को कंपेयर करा गया है इस वर्ल्ड से, यानी चूहेदानी को कंपेयर करा गया है दुनिया से। बोलते हैं कि ये जो दुनिया है ये एक रैट ट्रैप की तरह है। जैसे दुनिया में बड़ी-बड़ी कार, घर, बड़ी-बड़ी फैसिलिटीज़, अच्छे-अच्छे एमिनिटीज़ देख के हम ह्यूमंस चूहे की तरह फंस जाते हैं, यानी ट्रैप हो जाते हैं। बेट यानी चारा जो, जो रखा जाता है लोगों को पकड़ने के लिए या फिर चूहे को पकड़ने के लिए। तो कहते हैं कि ये जो दुनिया है ये एक रैट ट्रैप की तरह है, एक चूहेदानी की तरह है, जिसमें क्या होता है हम इंसान चूहों की तरह फंस जाते हैं। किन चीज़ों से अट्रैक्ट होके? Luxurious life, cars, big hotels, restaurants देख के। तो इस तरीके से एक रैट ट्रैप को, एक चूहेदानी को कंपेयर किया गया है वर्ल्ड से। तो इस तरीके से इस चैप्टर में क्या लग रहा है, मेटाफर नाम का आपका लिटरेरी डिवाइस लग रहा है। क्लियर स्टेप मेंटर, क्लियर आपका ये जो डाउट था metaphor, uh, the rat trap seller वाले चैप्टर का। ओके, सिमिली पूछ रहे हैं। सिमिली जब, जब दो चीज़ों का आपस में कंपैरिजन किया जाता है और वर्ड क्या यूज करते हैं, एज या like, that is simile. For example अगर मैंने बोल दिया, um, as white as snow, okay, dress is, dress is as white as snow, यानी जो ड्रेस थी वो बिल्कुल वाइट थी, किसकी तरह, स्नो की तरह। तो ड्रेस को कंपेयर करा गया स्नो से और बीच में क्या वर्ड यूज किया गया, एज, यानी यहाँ पर सिमिली नाम का पोएटिक डिवाइस यूज हुआ है। एज की जगह अगर लाइक वर्ड यूज हुआ होता तो भी सिमिली नाम का पोएटिक डिवाइस या लिटरेरी डिवाइस यहाँ पर यूज हुआ होता। ओके, आगे बढ़िए। Doubts, waiting for your doubts.
<clears throat> खुशी जोशी पूछ बोल रही है मैम इंटरव्यू चैप्टर करा दो प्लीज़। इंटरव्यू चैप्टर का पूरा explanatory video and separate summary video already मेरा अपलोडेड है, आप जाके देख सकते हैं, वहाँ पे सब आपको रेडी मिल जाएगा। क्वेश्चन आंसर्स वगैरह भी उसमें सब गिवन है आपको। लेटर टू द एडिटर मैं आपको परसों कराऊंगी, डे आफ्टर टुमारो, जब हम राइटिंग स्किल्स का पूरा पोर्शन कवर करेंगे। तो अभी आपको उस flamingo के चैप्टर से रिलेटेड कोई डाउट है तो आप प्लीज़ पूछिए मुझसे। ओके, हम लोग 2 मिनट्स का वाटर ब्रेक लेते हैं and then we will start with our poetries. तो हम फिर पोएट्रीज कवर करेंगे 5 मिनट्स के ब्रेक के बाद। 2 मिनट्स ले लीजिए आप वाटर ब्रेक, 2-3 मिनट्स का, एंड उसके बाद विल बी बैक। ओके चलो, I wait for only 30 seconds more for you all to come back and then we'll start with our poetries. बहुत सारे बच्चे मुझसे पूछ रहे हैं कि ऑक्सीमोरॉन क्या होता है। तो ऑक्सीमोरॉन भी एक तरीके का पोएटिक डिवाइस होता है जिसमें दो ऑपोजिट वर्ड्स बिल्कुल साथ-साथ आते हैं। जैसे मैंने बोला ग्रीडी गुड डूअर्स, तो ग्रीडी यानी लालची इंसान, ये एक लाल, लालची इंसान बोलते हैं ग्रीडी, एंड गुड यानी एक अच्छा इंसान। तो ग्रीडी एंड गुड यानी दो ऑपोजिट उल्टे शब्द आ गए, यानी एक नेगेटिव एक पॉजिटिव है। तो यहाँ पे ऑक्सीमोरॉन यूज होता है, तो यहाँ पर ऑक्सीमोरॉन आएगा। ओके, और कुछ डाउट्स है तो आप पूछ लीजिए, देन हम फटाफट से पोएट्री हमारी स्टार्ट करते हैं। तो ऑपोजिट वर्ड्स जब एक साथ आते हैं एक लाइन में, दैट मीन्स ऑक्सीमोरॉन यूज हुआ है। रेपिटेशन भी पोएटिक डिवाइस होता है। <clears throat> जब कोई लाइन बार बार रिपीट हो रही है, यानी वहां पे रेपिटेशन यूज हुआ है। बार बार वही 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 लाइन, हर 3 लाइन के बाद, हर 2 लाइन के बाद वो लाइन रिपीट हो रही है, यानी रेपिटेशन यूज हुआ है, दैट इज रेपिटेशन। यस, आयुष जायसवाल पूछ रहे हैं बेनिफिशिएंट बीस्ट ऑफ प्रे, तो यस ये भी ऑक्सीमोरॉन का एग्जाम्पल है एंड इसको हम ऑलिट्रेशन भी कह सकते हैं क्योंकि बेनिफिशिएंट बी से स्टार्ट हो रहा है एंड जस्ट उसके बाद वर्ड आया है बीस्ट जो कि बी से स्टार्ट हो रहा है। तो जब एक ही लाइन में जो फर्स्ट लेटर्स ऑफ वर्ड्स होते हैं वो सेम वर्ड सेम लेटर्स होते हैं, यानी बेनिफिशिएंट का बी, बीस्ट का बी, बॉय का बी, सब बी से स्टार्ट हो रहे हैं, तो ये सब क्या है, कॉन्सोनेंट्स हैं। तो एक लाइन में जब फर्स्ट लेटर ऑफ सारे वर्ड्स सेम कॉन्सोनेंट लेटर होते हैं तो वहाँ ऑलिट्रेशन लगता है। वावल्स क्या होते हैं, ए ई आई ओ यू, इनको छोड़ के जितने भी लेटर्स होते हैं उन्हें हम कॉन्सोनेंट्स कहते हैं। और अगर कॉन्सोनेंट से ही सारे लाइन के जितने भी वर्ड्स हैं फर्स्ट लेटर स्टार्ट हो रहे हैं, दैट मीन्स ऑलिट्रेशन लग रहा है। यस, और पूछिए, और क्या डाउट है?
Okay, are we all clear? ठीक है। पर्सोनिफिकेशन पूछ रहे हैं। पर्सोनिफिकेशन मीन्स जब आप किसी नॉन ह्यूमन थिंग को यानी नॉन लिविंग थिंग को या एनिमल्स को ह्यूमंस की क्वालिटी दे देते हो, दैट मीन्स वहाँ पर क्या है, वहाँ पर लगा है पर्सोनिफिकेशन। फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने बोला the sea waves roared like a lion, यानी समुद्र की जो लहरें थीं वो रोर कर रही थी, यानी दहाड़ रही थी लायन की तरह, तो आपने क्या किया, sea waves non living thing, समुद्र की लहरों को एक ऐसी क्वालिटी दे दी जो एनिमल्स में है या फिर कोई ह्यूमन की quality they the, that is personification. Which country did France belong to? Obviously France में ही। फ्रांस लड़के का नाम था, ही belong to the country France. France and France, France this is a boy, belong to the country France. Okay, let's start with the poetry section now. Okay, तो पोएट्रीज में टोटल आपकी बुक में अगर आप देखोगे तो सिक्स पोएट्रीज हैं, लेकिन इस साल आपके सिलेबस में सिर्फ पांच ही पोएट्रीज आ रही हैं। एक poetry an elementary school classroom in a slum, ये डिलीट हो चुकी है, मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया था। फर्स्ट पोएट्री है my mother at sixty six, जिसकी पोएटेस हैं कमला दास। सेकंड कीपिंग क्वाइट, जिसके पोएट हैं Pablo Neruda. And third a thing of beauty, जिसके पोएट हैं John Keats. Fourth a road side stand, जिसके पोएट हैं Robert Frost. And fifth Aunt Jennifer's Tigers, जिसकी पोएट है एड्रीन रिच। अब जितने भी पोएट पोएट्रीज हैं यहाँ पे, आपको उनके पोएट्स के नाम याद होना ज़रूरी है। I repeat, poets के नाम याद होना ज़रूरी है क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं तो आप नहीं बता पाएंगे कि ये जो क्वेश्चन है या ये जो पोएट है ये किस चैप्टर का है, कंफ्यूज हो जाएंगे। तो एटलीस्ट पोएट्रीज के जो पोएट्स हैं, उनके जो कवि हैं, आपको उनके नाम याद करने हैं। ओके, फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What do the parting words of Kamala Das and her smile signify? Signify? तो ये जो आपका क्वेश्चन है, आपकी poem my mother at sixty six written by Kamala Das, इससे आपका ये क्वेश्चन है। अब होता यह है कि जो पोएट हैं, पोएटेस हैं कमला दास, ये कहीं बाहर जॉब करती हैं और ये छुट्टियों में अपनी मॉम के घर आई हुई हैं, बहुत दिन रुकी हैं और नोटिस कर रही हैं कि मेरी मॉम जो है बहुत बूढ़ी हो गई है, सिक्सटी सिक्स ईयर्स की हो गई हैं, बहुत ओल्ड हो गई हैं। थोड़े दिन रुकती हैं, अब वापस जाने का टाइम है, तो दोनों मॉम एंड डॉटर यानी कमला दास और उनकी मॉम दोनों ही गाड़ी में बैठे हैं कार में और अब कोची एयरपोर्ट की तरफ जा रहे हैं क्योंकि उनकी मॉम उनको एयरपोर्ट तक ड्रॉप करने जा रही है, छोड़ने जा रही है, ओके, क्योंकि वो वापस जॉब पे अपनी ज्वाइन कर रही है। अब ये जब गाड़ी में बैठी हुई है तो अपनी मॉम के पेल फेस, पीले फेस को देखती है, रिंकल्स वाले यानी झुर्रियों वाले फेस को देखती है जो कि अब सुंदर नहीं बचा। ऑल्सो वो देखती है कि मेरी मॉम बहुत वीक हो गई है क्योंकि अब इनकी सिक्सटी सिक्स ईयर्स की एज हो गई है, यानी कहीं ऐसा तो नहीं कि मेरी मॉम की डेथ हो जाए। तो कहीं ना कहीं उसके मन में ये डर बैठने लगता है, डर आ रहा है, फियर आ रहा है।
अपना माइंड डिस्ट्रैक्ट करने के लिए विंडो के बाहर देखती है, देखती है छोटे बच्चे स्कूल से बाहर निकल रहे हैं, तो ये देखती है यार ये तो बिल्कुल ऑपोजिट है, ये छोटे बच्चे और ये बूढ़ी माँ, ये सुंदर एंड एनर्जेटिक बच्चे, ये ना सुंदर यानी कम अच्छी दिखने वाली और बहुत वीक माँ। तो ये सारी चीज़ें उसको फिर वही वही चीज़ें याद दिला रही हैं अपनी मॉम के बारे में। फाइनली एयरपोर्ट पहुंच गए, सिक्योरिटी चेक हो गया। फाइनली वो आखिरी बार वापस मुड़ती है और अपनी मॉम को बोलती है सी you soon अम्मा, and all I did was smile smile and smile. ये लास्ट टू लाइन्स है आपकी पोएम की। ये एक साउथ इंडियन है इसलिए ये लोग अपनी मॉम को अम्मा कहते हैं। ऑल्सो उन्होंने तीन बार स्माइल किया, क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं वो अपने डर को छुपा रही है, कहीं ना कहीं वो खुद को ये रियलाइज़ करवा रही है कि मेरी मॉम ओल्ड हो गई है, लेकिन कहीं ना कहीं ये जो स्माइल के पीछे अपना दर्द छुपा रही है। तो स्माइल स्माइल स्माइल, जो तीन बार स्माइल आता है, पहले स्माइल का मतलब होता है रियलाइजेशन, यानी इनको रियलाइज़ हो गया, इनको ये चीज़ समझ में आने लगी कि मेरी मॉम बहुत बूढ़ी हो रही है, इनको डर लग रहा है। दूसरी बार जब पोएम में स्माइल यूज़ हुआ है तो इसका मतलब होता है ब्रेव फ्रंट, यानी उन्होंने इस डर को ओवरकम किया और ब्रेवली बहुत बहादुरी से खुद को समझाया कि नहीं, ऐसा नहीं होगा कि जब मैं दोबारा आऊँगी तो मैं अपनी मॉम को नहीं मिल पाऊँगी। और तीसरा स्माइल का मतलब है that I will meet my mom soon, कि मैं जल्द ही अपनी मॉम से मिलूंगी। तो पहला उनको रियलाइज़ हुआ कि हंस के अपने डर दर्द को छुपा रही थी कि मेरी मॉम ओल्ड हो गई है। दूसरा मतलब ब्रेव फ्रंट कि नहीं, मैं अपनी मॉम से मिलूंगी। और तीसरा मतलब उसने अपने आप को आश्वासन दिया, श्योरिटी दी, अश्योरेंस दिया कि no I will meet my mom next time, यानी उन्होंने पॉजिटिविटी से अपने आप को स्माइल किया, अपनी मॉम को भी उन्होंने सी ऑफ करवाया एंड then she left. अब क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि कमला दास और उसकी स्माइल के पार्टिंग वर्ड्स का क्या मतलब है। पार्टिंग वर्ड्स मतलब पार्ट कर रहे हो जब आप किसी से बिछड़ रहे हो। तो एयरपोर्ट पे जब वो अपनी मॉम के सामने खड़ी हुई थी तो वो पिछड़ रही थी, यानी अपने जॉब के लिए जा रही थी। तो आखिरी के जो ये पार्टिंग वर्ड्स थे क्या थे? सी you soon अम्मा and all I did was smile smile and smile. तो इन पार्टिंग वर्ड्स और ये जो स्माइल कर रही थी वो, इसका क्या सिग्निफिकेंस है, क्या मतलब है, क्या इंपॉर्टेंस है? Let's check the answer. The parting words of the poet reflect the poet's feelings that she wants to meet her mother again, but she wears a smile on her face to mask her pain and to give hope, happiness and reassurance to herself. ये जो पार्टिंग वर्ड्स थे पोएट के, सी you soon अम्मा and all I did was smile smile and smile, इससे पोएट की जो फीलिंग्स होती हैं वो रिफ्लेक्ट हो रही हैं, वो झलक के बाहर आ रही हैं कि वो चाहती हैं कि वो अपनी मॉम से फिर से मिले। ऐसा ना हो कि अगली बार मैं अपनी मॉम के डेथ पे आऊँ, ऐसा ना हो।
लेकिन फिर भी वो एक फेक स्माइल, एक झूठी हंसी अपने मुंह पे रखती हैं। ये स्माइल कहीं ना कहीं एक मास्क है उनके पेन का, यानी चेहरे पे अगर दुखी होके जाएंगी तो उसकी मॉम पूछेगी भाई क्यों दुखी हो, तो उन्होंने स्माइल करके मानो एक मास्क पहन लिया अपने चेहरे पे ताकि वो अपना दर्द छुपा पाए, ताकि वो खुद को होप दे पाए, खुद को उम्मीद दे पाए कि नहीं मैं आऊँगी और अपनी मॉम से मिलूंगी, खुद को खुश कर पाए, अपना माइंड डिस्ट्रैक्ट कर पाए और खुद को रीअश्योरेंस दे पाए, यानी खुद को श्योरिटी दे पाए कि नहीं मैं आऊँगी अगली बार और अपनी मॉम से मिलूंगी, मेरी मॉम को कुछ नहीं होगा, she will be safe and sound. Okay, तो this was all about poem and this question. Next question, life is what it is all about, how is keeping quiet related to life? तो क्लियरली क्वेश्चन से भी समझ में आ रहा है कि ये जो चैप्टर, ये जो क्वेश्चन है आपका कीपिंग क्वाइट नाम की पोएम में से है, रिटन बाय पाब्लो नरूडा। तो पाब्लो नरूडा हम सबको इस पोएम में एक्सप्लेन करते हैं, समझाने की कोशिश करते हैं कि हम सारे ह्यूमन बींग्स मैड रश में हैं, एक ऐसी पागलों की दौड़ में हैं कि हमें जल्द से जल्द अपने सारे काम ख़त्म करने हैं। हाँ, सब कोई बस लगा हुआ है ये काम कर लें, जल्दी से कर लें, जल्दी से कर लें, और डेथ आने से पहले अपने सारे काम कर लें। इसलिए हम सब मैड रश में हैं और अपने कामों में हम कई बार ये रियलाइज़ ही नहीं कर पाते कि हमारे जो एक्शंस हैं, हमारे जो डीड्स हैं, हमारे जो काम हैं, इसका रिज़ल्ट क्या निकल रहा है। क्या हमारे काम से, हमारे एक्शन से किसी ह्यूमन को, किसी एनिमल को, किसी इन्वायरमेंट को क्या कोई तकलीफ़ तो नहीं पहुंच रही। इसीलिए वो कह रहे हैं कि आपको बिल्कुल क्वाइट, शांत, स्टिल रहना पड़ेगा, अपने हाथों को बिल्कुल मूव नहीं करना पड़ेगा, कोई काम नहीं करनी पड़ेगी आपको और किसी लैंग्वेज में बात नहीं करनी पड़ेगी, बिल्कुल शांत रहना पड़ेगा। उससे आप क्या कर पाओगे? उससे आप कर पाओगे इंट्रोस्पेक्ट। इंट्रोस्पेक्ट यानी सेल्फ एनालिसिस, यानी जब आप खुद को एनालाइज करते हो, आंख बंद करके शांति में अकेले में खुद को समझने की कोशिश करते हो कि हमारे एक्शंस का क्या रिजल्ट निकल रहा है, क्या कॉन्सिक्वेंस निकल रहा है। अगर हम लोग सोल्जर्स हैं, वॉर कर रहे हैं, तो उसका रिजल्ट क्या है? खून बह रहा है, लोग मर रहे हैं, लोगों की फैमिलीज में से लोग मर रहे हैं। यस, ये सब शांति में जब हम खुद बैठते हैं तो हमें खुद के बारे में मंथन होता है। वो कहते हैं life is all about what it is. Pablo Neruda क्या कहते हैं? Life is what it is all about. Life तो जैसी है वैसी चलेगी। मैं आपको शांत रहने के लिए बोल रहा हूँ, इसका मतलब मैं आपको इनएक्टिव रहने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, यानी मैं डेथ लाइक होने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, मैं मरने के लिए नहीं कह रहा हूँ। सब काम रोकने का मतलब मतलब ये है कि आप शांत रह के खुद का इंट्रोस्पेक्शन करो कि आपके एक्शंस का क्या रिजल्ट निकल रहा है। इसका मतलब आप कंफ्यूज मत हो ये मेरी बात से कि मैं आपको डेथ से एसोसिएट कर रहा हूँ। ये पैब्लो नरूडा कहते हैं life is what it is all about. Life तो जैसी चल रही है, जैसी सबकी है, वो तो चलेगी, लेकिन आपके एक्शंस का क्या रिजल्ट निकल रहा है उसका इंट्रोस्पेक्शन आप ज़रूर करिए। तो इस लाइन से कीपिंग क्वाइट, इस लाइन से how is keeping quiet related to life, तो इस ये लाइन जो पोएट ने बोली है, ये लाइन आपको एक्सप्लेन करनी और बताना है कि कीपिंग क्वाइट, चुप रहने से लाइफ में क्या रिलेशन है। तो चुप रहना का मतलब ये नहीं कि लाइफ ख़त्म हो जाना, चुप रहना यानी इंट्रोस्पेक्शन करना। लाइफ ख़त्म तो मतलब डेथ हो गई, आपका डेथ से एसोसिएशन नहीं कर रहे हैं पोएट, चुप रहने से इंट्रोस्पेक्शन से आपका एसोसिएशन कर रहे हैं वो। आंसर चेक करते हैं। Keeping quiet does not mean complete inactivity, but stillness and quietness to introspect on what we are doing. तो कीपिंग क्वाइट का इसका मतलब ये नहीं है कि कंप्लीट इनएक्टिविटी, कंप्लीटली इनएक्टिव हो जाओ, सांस लेना ही बंद कर दो, इसका ये मतलब नहीं है। बट स्टिलनेस, जब आप स्टिल हो, जब कोई काम नहीं कर रहे हो, एक जगह पर हो। क्वाइटनेस यानी जब आप बिल्कुल शांत बैठे हो, तब आप इंट्रोस्पेक्ट कर पाओगे, सेल्फ एनालिसिस कर पाओगे, अपना आत्ममंथन कर पाओगे कि व्हाट वी आर डूइंग, हम कर क्या रहे हैं लाइफ में, हमारे एक्शंस का क्या रिजल्ट निकल रहा है, किसी को तकलीफ तो नहीं पहुंच रही हमारे एक्शन से। This means stopping our normal day to day activities to reflect on our actions. इसका ये मतलब है कि जो हमारी normal day to day activities है, जो हमारे काम है, उसको थोड़ी देर के लिए रोकना और रिफ्लेक्ट ऑन आवर एक्शंस, यानी अपने एक्शंस, हमारे जो काम है उस पर रिफ्लेक्ट करना, उस पर समझना कि इसका क्या रिजल्ट निकल रहे हैं। Thus it is related to life, although this may not be visible outwardly. और इसीलिए ये लाइफ से रिलेटेड है, यानी चुप रहना लाइफ का मतलब है। चुप रहना मतलब आप लाइफ में हो, आप जीवित हो। चुप रहने का मतलब ये नहीं कि आप टोटल इनएक्टिव हो गए हो, डेथ हो गई आपकी। Keeping quiet is related to life. चुप रहने का मतलब यह है कि आप जीवित हो, सांस ले रहे हो, अपना इंट्रोस्पेक्शन कर रहे हो, आपकी डेथ नहीं हो गई है। ये बाहर से नहीं दिखेगा, यानी अगर आप जब चुप बैठोगे, एकदम शांत बैठोगे, आंखें बंद, काम बंद, इंट्रोस्पेक्शन कर रहे हो, तो लोग बोलेंगे मर गया। आउटवर्डली बाहर से तो ऐसा दिखेगा आपको, लेकिन आप सांस ले रहे हो, आप इंट्रोस्पेक्शन कर रहे हो, आपका ब्रेन चल रहा है, काम कर रहा है। That means it is related to life. आप जीवित हो, आप लाइफ में हो, इस तरीके से ये रिलेटेड है। Okay, next question, do we experience things of beauty only for a short moment और do they make a lasting impression on us? अब ये जो क्वेश्चन है आपकी पोएम थिंग्स ऑफ ब्यूटी में से है, जो कि जॉन कीट्स ने लिखी है। अब यही क्वेश्चन थोड़ा ट्विस्ट होके भी आ सकता है, how is a thing of beauty joy forever. Question में पहले चलो मैं क्वेश्चन बाद में एक्सप्लेन करती हूँ, थोड़ा सा हम पोएम को समझते हैं। जॉन कीट्स बोलते हैं कि हमारी दुनिया में जितने भी ह्यूमंस हैं, जितने भी इंसान हैं, सबकी लाइफ में बहुत दुख, दर्द, तकलीफ, पेन, सैडनेस सबकी लाइफ में है। This is all part of life. लेकिन इंसान को अगर हम बोलें कि आपको मरना है तो वो मरेगा नहीं, वो अपनी लाइफ गिव अप नहीं करेगा। इतने दुख, दर्द, तकलीफ होने के बावजूद भी वो बोलेगा नहीं मुझे जीना है, भले तकलीफ है पर मुझे जीना है। तो ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि इन दुख, दर्द, तकलीफ़ों के साथ इस दुनिया में नेचर है।
भगवान की बनाई ब्यूटीफुल कुदरत है। थिंग्स ऑफ ब्यूटी हैं जैसे सन, मून, स्टार्स, रिवर, इतनी सुंदर चीज़ें, माउंटेन्स, बर्ड्स चर्प करती हुई जा रही हैं, फ्लावर्स, ये सारी चीज़ें जो नेचर की चीज़ें, जो कुदरत की चीज़ें हैं, इनमें नेचुरल हीलिंग है, इनमें नेचुरल हीलिंग है, यानी नेचुरल तरीके से ये हम इंसानों को हील कर सकती हैं, यानी ठीक कर सकती हैं। अगर आपका कोई मूड ख़राब है, किसी से लड़ाई हो गई, तो आपका पूरा दिन ख़राब जाएगा। इतनी बुरी लड़ाई हो सकती है कि आप बोलो तो यार मैं तो मर ही जाऊँ, ऐसा भी आप बोल सकते हो। लेकिन जब अगर आपको बोल दे कोई कि मरो तो यू विल नॉट डाई। क्यों? क्योंकि आपकी नेचुरल हीलिंग इस नेचर से हो रही है। आप जितना नेचर की तरफ जाओगे, शांति में बैठोगे और आप अपना फील करोगे, झरने की साउंड सुनोगे, बहती हुई लहरों का आवाज़ सुनोगे, आप बर्ड्स को चॉप करते हुए देखोगे, सनराइज़ देखोगे, ठंडी हवा फील करोगे, ये सब नेचुरल चीज़ें जितना आप फील करोगे और नेचर के पास रहोगे उतना आप हील होगे, ठीक होगे। तो पोएट का कहना है कि जो थिंग्स ऑफ ब्यूटी हैं ये नेचुरल हीलर्स हैं, ये आपको ठीक करेंगे। जितना हो आप अपने नेचर, अपनी कुदरत की तरफ जाओ और इतने दुख दर्द तकलीफ जो भी आपकी लाइफ में, ये सब अपने आप ठीक होंगे जितना नेचर से अपने आप को कनेक्टेड रखोगे। तो पूछा जा रहा है कि जब हम एक्सपीरियंस करते हैं, देखते हैं ये थिंग्स ऑफ ब्यूटी या सुनते हैं शॉर्ट मोमेंट के लिए, ऐसा लगता है इन लोगों का, इन चीज़ों का हमारे ऊपर लास्टिंग इंप्रेशन है। यानी थोड़ी देर आप पार्क में बैठो, आप ठंडी घास को एक्सपीरियंस करो, ठंडी हवा, बर्ड्स को देखो, बटरफ्लाई उड़ती हुई जा रही है, आधा घंटा बैठो, घर जाओ तो भी आपको रात तक ऐसा लगेगा पार्क में ही हो, आपके ऊपर एक लास्टिंग इंप्रेशन पड़ गया है। कहीं ना कहीं थिंग्स ऑफ ब्यूटी हमारे लिए जॉय फॉर एवर है, यानी ये आपको हमेशा खुशी ही देंगी और आपकी खुशी इससे बढ़ेगी। ये चीज़ें आपको, नेचुरल चीज़ें कभी दुख नहीं देंगी। तो कैसे ये थिंग्स ऑफ ब्यूटी हमारे लिए जॉय फॉर एवर है, हमारे ऊपर एक लास्टिंग इंप्रेशन पड़ता है, ये हमको बताना है। Let's check the answer. Things of beauty make a lasting impression on us as a thing they are a source of pleasure and motivation forever. तो इनका हमारे ऊपर लास्टिंग इंप्रेशन ऐसा पड़ता है क्योंकि ये सोर्स ऑफ प्लेजर है, यानी जब भी आप इन चीज़ों को देखते हो, सुनते हो, पानी की आवाज़ सुनते हो, तो आपको प्लेजर मिलता है, आपको खुशी मिलती है, कहीं ना कहीं आपको मोटिवेशन मिलता है, इनकरेजमेंट मिलती है। अगर आप कहीं ना कहीं मन से हारे हो तो आप मोटिवेटेड होते हो कि नहीं, सब ठीक हो जाएगा मेरी लाइफ में। The happiness they give you never fades away but keeps on increasing. ये नेचुरल चीज़ें, ये नेचर, ये कुदरत जो आपको खुशी देती है, it is a joy forever. ये खुशी फॉर एवर आपके साथ हमेशा रहेगी और बढ़ती चली जाएगी। आप जितना नेचर के साथ रहोगे आपको खुशी मिलती रहेगी। माउंटेन पे जाओगे, स्नो देखोगे, ये अलग खुशी है। इस आप बोलते हो ना हम कश्मीर गए थे और अभी तक यार कश्मीर तो बहुत अच्छी जगह है, तो वो इंप्रेशन आपके ऊपर छाप अब तक पड़ी हुई है, इतनी अच्छी है, तो उसकी सुंदरता बढ़ती जाएगी, कभी घटेगी नहीं। Thus all things of beauty are a source of permanent joy. तो जितनी भी थिंग्स ऑफ ब्यूटी है, यानी जितनी भी नेचुरल ब्यूटी है, गॉड का बनाया हुआ नेचर है, कुदरत है, ये सब क्या है, ये परमानेंट जॉय है, यानी इससे आपको हमेशा खुशी मिलेगी, ये चीज़ें कभी आपको दुख नहीं देंगी।
आपकी दुनिया का जो दुख है, इनफैक्ट ये उस दुख को कम करेंगी। Okay, next question, what does the expression polished traffic refer to? What does it reveal about city people? अब ये क्वेश्चन क्लियरली आपके पोएम रोड साइड स्टैंड में से है, जिसके पोएट हैं रॉबर्ट फ्रॉस्ट। अब रोड साइड स्टैंड क्या होता है? जो रोड के साइड में छोटे-छोटे स्टैंड नहीं लग रहे थे, टीन के बने हुए ऐसे टपरे बने हुए रहते हैं, that is a road side stand. Usually आप हाईवे रोड पर देखोगे, जब हाईवे पे गाड़ियाँ स्पीड में निकलती हैं कार, और साइड में आप देखोगे कोई, आ, कोई क्यूकम्बर बेच रहा है काट के, कोई जाम बेच रहा है, जामफल बेच रहा है, कोई गुआवा बेच रहा है, कोई छोटे-छोटे बने हुए हैंडमेड टॉयज बेच रहा है, that is a road side stand. अब पोएम में क्या होता है, पोएम में, अ, जो रॉबर्ट फ्रॉस्ट हैं वो बताते हैं कि हाईवे पर जो रोड साइड स्टैंड लगा के ये गाँव वाले विलेजर्स बैठे रहते हैं, ये बहुत पुअर पीपल हैं, बहुत गरीब हैं। ये जब अपना छोटा सा स्टैंड खोलते हैं तो इस उम्मीद से खोलते हैं कि यहाँ से जितना ट्रैफिक जा रहा है, यहाँ से जितने लोग कार तेज़ी से भगा के जा रहे हैं, वो शायद रुकेंगे, ब्रेक लगाएंगे और हमसे कुछ खरीदेंगे, ताकि हमारे हाथ में भी कुछ पैसा आए, हमारी लाइफ भी जो लिविंग स्टाइल है थोड़ा इम्प्रूव हो, हमारे बच्चे भी स्कूल जाएँ, हम भी एक अच्छी लाइफ जिएँ। लेकिन ऐसा नहीं होता। ये जो ट्रैफिक है ये पॉलिश्ड ट्रैफिक है, यानी जो कारें यहाँ से जा रही हैं ये पॉलिश्ड हैं, यानी ये लोग इतने बिजी हैं कि ये लोग रुक भी नहीं सकते हमारे पास, हमें सोर्स ऑफ इनकम भी नहीं दे सकते। और अगर गलती से रुक भी जाते हैं तो हमारा जो बैकयार्ड है, हमारा जो साइड का एरिया है, वो एरिया यूज़ करते हैं अपनी गाड़ी रिवर्स करने के लिए, या तो हमें चिल्लाने के लिए, अरे तुम लोग नॉर्थ और साउथ के जो साइन है वो गलत लगा के रखे हैं, या फिर हमें बोलते हैं कि अरे कितना गंदा तुम लोगों का रोड साइड स्टैंड है, अच्छे से पेंट भी नहीं करके रखा, तुम लोग पूरी नेचुरल ब्यूटी गंदी कर रहे हो यहाँ पे अपना स्टैंड लगा के। इसीलिए वो लोग रुकते हैं, ना कि हमसे कुछ खरीदने के लिए। तो इस पूरी पोएम में दर्द और तकलीफ़ बताई गई है विलेजर्स की, पुअर पीपल की, जो एक होप, एक उम्मीद से वहाँ पे रोड साइड स्टैंड लगाते हैं ताकि उनकी भी लाइफस्टाइल सुधरे, वो भी लाइफ में कहीं ना कहीं इम्प्रूव करे अगर दो पैसे उनके हाथ में भी आते हैं तो। ओके, तो ये जो एक्सप्रेशन पोएट ने यूज किया है पॉलिश ट्रैफिक, इसका क्या मतलब है? और ये एक्सप्रेशन सिटी पीपल, शहर में रहने वाले जो अमीर लोग हैं, जो हाईवे से निकलते हैं अपनी बड़ी-बड़ी गाड़ियों में स्पीड में, ये पॉलिश ट्रैफिक का एक्सप्रेशन इन सिटी पीपल के बारे में क्या रिवील करता है, हमें क्या बताता है, वो हमें बताना है। Let's check the answer. The expression polished traffic refers to the cars and other vehicles that pass by the roadside stand and the edge of the road. ये जो एक्सप्रेशन यूज हुआ है कि जो ट्रैफिक निकल रहा है यहाँ से, ये पॉलिश्ड ट्रैफिक है। ये इसमें बड़ी-बड़ी कार्स जा रही हैं, व्हीकल्स जा रही हैं, जो पास होके निकल रहे हैं, यानी चुपचाप निकल जा रहे हैं बढ़िया स्पीड में निकाल के, और साइड में एज ऑफ द रोड यानी रोड के किनारों पे जो छोटे-छोटे रोड साइड स्टैंड निकल रहे हैं, ये लोग इनको देख भी नहीं रहे, इनको नोटिस भी नहीं कर रहे। तो पॉलिश ट्रैफिक का मतलब वो गाड़ियाँ जो स्पीड से निकल जाती हैं उनसे है।
It reveals that city people are in a hurry and have a little time to spare for the people living in the countryside. ये रिवील करता है, ये बताता है हमें सिटी पीपल के बारे में, शहर के रहने वाले लोगों के बारे में कि वो लोग हमेशा हरी में रहते हैं, हमेशा जल्दबाजी में रहते हैं और उनके पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है थोड़ा सा टाइम रुक के भाई कि आप इन कंट्री साइड के लोगों से कुछ खरीद लो। अब कंट्री साइड आप बोलोगे शहर के लोग हैं, नहीं, कंट्री साइड का मतलब जो गांव तरफ शहर के बाहर रहने वाले लोग होते हैं उन्हें हम कंट्री साइड पीपल कहते हैं। तो इन सिटी पीपल के पास इन कंट्री साइड के बेचारे विलेजर्स के लिए थोड़ा भी टाइम नहीं कि रुक के कभी इनसे कुछ खरीद लें। They are focused on their own lives and goals and do not help the poor people who are in dire need of a little extra earnings to better their life. ये जो सिटी पीपल है ये सिर्फ अपने जीवन में अपने लाइफ के गोल्स, अपने लाइफ के ऑब्जेक्टिव्स पर इनका फोकस है कि हमें तो ये करना है, ये करना है, ये अचीव करना है, बस उस पर ध्यान देते रहते हैं। और कभी भी हम पुअर पीपल, हम गरीब लोगों के बारे में नहीं सोचते कि भाई कभी हम इनकी मदद कर दें। ये जो गरीब लोग हैं ये डायर नीड है कुछ एक्स्ट्रा मनी के। डायर का मतलब क्या होता है? Serious and urgent. ये जो गरीब लोग हैं इनकी जो नीड है, ज़रूरत है, बहुत सीरियस है और अर्जेंट है, यानी वाकई इनके पास पैसे नहीं हैं, इनकी जो सिचुएशन है बहुत सीरियस है, इनके घर में शायद खाने के लिए भी नहीं है। तो ये जो सिटी पीपल हैं वो इन गरीबों के डायर नीड्स को समझते नहीं है, ताकि कभी इनके लिए रुक नहीं जाते। कभी कभी बोलते हैं ना, कभी कभी गरीबों से कुछ ज़रूरत ना हो तभी भी ख़रीद लो। हो सकता है उनको इस एक्स्ट्रा लिटिल मनी की ज़रूरत हो ताकि वो भी अपनी लाइफ को बेटर कर पाएँ, एक वक्त का खाना ही एटलीस्ट अच्छे से खा पाएँ। तो पॉलिश ट्रैफिक का मतलब ये होता है और सिटी पीपल के बारे में पॉलिश ट्रैफिक ये रिवील करता है, ये बात दर्शाता है, बताता है। Okay, next question, how are Aunt Jennifer's tiger different from her? अब ये जो पोएम है, ये जो क्वेश्चन है किस पोएम में से है? आंट जेनिफर्स टाइगर्स में से है, क्लियरली समझ में आ रहा है। पोएम को थोड़ा सा समझते हैं। This poem is written by Adrienne Rich, साथ साथ में पोएट का भी नाम बताती चल रही हूँ मैं। पोएम में क्या होता है, एक आंट होती है, यानी एक आंटी होती है। इसका ये मतलब है कि वो न्यूली मैरिड नहीं है। आंट बोल रहे हैं यानी उसकी शादी को बहुत साल हो गए हैं, बहुत सारे साल हो गए। अब वो आंट बन गई और उसका नाम है जेनिफर, आंट जेनिफर। अब इनको ना एम्ब्रॉयडरी करना, सिलाई कढ़ाई बुनाई करना बहुत पसंद है। तो ये क्या करती है, टेपेस्ट्री करती हैं। टेपेस्ट्री यानी फैब्रिक होता है, एक कपड़ा होता है, इसके ऊपर अपनी डिज़ाइंस वगैरह एम्ब्रॉयडरी करती है, यानी सिलाई कढ़ाई से बनाती हैं। और ये क्या बनाती हैं, ये टाइगर्स बनाती हैं। अब टाइगर्स की पर्सनालिटी देखें तो कैसी होती है, बहुत बोल्ड होते हैं, स्ट्रॉन्ग होते हैं, फियरलेस होते हैं, इनको किसी से डर नहीं लगता, कभी भी अटैक कर सकते हैं, इनको किसी से डर नहीं है। अगर हंटर्स यानी मेन इनके सामने आ जाए तो ये उनके ऊपर भी अटैक कर जाए, इनको आदमियों से, हंटर्स से भी डर नहीं लगता है। यही अगर हम आंट जेनिफर की बात करें कि उनका पर्सनैलिटी, उनकी पर्सनैलिटी कैसी है, तो आंट जेनिफर है एक बहुत टॉक्सिक मैरिज में, एक बहुत जहरीली बुरी शादी में फंस गई हैं, क्योंकि जो उनके हस्बैंड हैं वो सालों से उनको डोमिनेट कर रहे हैं, उन पर चढ़ाई करने की कोशिश कर रहे हैं, उनको उनकी इच्छा अनुसार जीने नहीं देते हैं। और आंट का कहीं ना कहीं कहना ये है कि वो डरती हैं, वो उनको एम्ब्रॉयडरी भी नहीं करने देते, जब वो घर के बाहर जाते हैं तब वो बैठ के अपनी एम्ब्रॉयडरी वगैरह करती हैं। कहीं ना कहीं वो इस शादी के बोझ से और इस मेल डोमिनेटेड सोसाइटी की वजह से, जहाँ सिर्फ मर्दों की चलती है, वो फंस गई हैं। वो अब बिल्कुल चुप हो गई हैं, साइलेंट हो गई हैं और बिल्कुल कुछ नहीं कहती, डरती हैं अपने हस्बैंड से, इस सोसाइटी से। तो कहीं ना कहीं जो आंट बना रही हैं अपनी टेपेस्ट्री में, अपने आर्ट में टाइगर्स, वो बिल्कुल ऑपोजिट है उनके खुद से, क्योंकि आंट डरती हैं, चुप हैं, फेयरफुल हैं, और वहीं जो वो अपने टाइगर्स बना रही है वो फियरलेस हैं, स्ट्रॉन्ग हैं, बोल्ड हैं, किसी से नहीं डरते। आंट अपनी लाइफ में मेन यानी आदमियों से डरती हैं, स्पेशली अपने हस्बैंड से, लेकिन टेपेस्ट्री में जो टाइगर्स हैं वो हंटर्स यानी मेन से, आदमियों से नहीं डरते। आंट एक मेल डोमिनेटेड सोसाइटी में है और उस एक टॉक्सिक मैरिज में है। तो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि आंट जेनिफर के जो टाइगर हैं वो कैसे अलग हैं उनसे खुद से, यानी आंट की पर्सनालिटी में और टाइगर्स की पर्सनालिटी में क्या डिफरेंस है। Let's check the answer. Aunt Jennifer's tigers created by her on the tapestry are in sharp contrast with herself. While Aunt is weak, meek and submissive and is scared of expressing her feelings openly. On the other hand, the tigers are strong, fearless and confident. They are bold creatures and are scared of none, not even the men. तो आंट जेनिफर के जो टाइगर है, जो वो अपनी टेपेस्ट्री में यानी उस फैब्रिक पे, उस कपड़े पे सिलाई बुनाई कर रही है, वो शार्प कॉन्ट्रास्ट में है, यानी टोटली ऑपोजिट है उनसे खुद से। आंट बिल्कुल अलग है और टाइगर्स जो वो बना रही है वो बिल्कुल अलग है। आंट बहुत वीक है, जीवन भर अपने पति के लिए काम कर करके, घर का काम कर करके बहुत कमज़ोर हो गई है। वो मीक है यानी क्वाइट है, चुप है। क्यों? क्योंकि लॉन्ग सफरिंग, क्योंकि लंबे समय से सफ़र करती हुई आ रही है, बर्दाश्त करती आ रही है, इसलिए अब चुप हो गई है। और बहुत सबमिसिव है। सबमिसिव का मतलब क्या होता है? Ready to obey the authority और will of others. जैसा उनके हस्बैंड ने अथॉरिटी करी कि ये करना है तो बस वो वैसा करेंगे। सामने वाले ने जैसा बोला उनकी will pay, उनकी मर्जी पे मान जाती है कि ठीक है भाई जैसा आपने बोला। तो आंट अब सबमिसिव बन गई है और कहीं ना कहीं अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस करने में डरती हैं, खुल के अपनी फीलिंग्स नहीं एक्सप्रेस करती।
अपना आर्ट वर्क, अपने शौक का काम भी अंकल के, उसके हस्बैंड के एब्सेंस में करती है, क्योंकि अंकल को ये भी नहीं पसंद कह रहे तुम टाइम वेस्ट करती रहती हो, ये सब बनाती हो सारा दिन। दूसरी तरफ अगर हम आंट के द्वारा बनाए गए उनके टाइगर्स की बात करें तो वो बहुत स्ट्रांग होते हैं, क्योंकि टाइगर हमारा नेशनल एनिमल है, बहुत स्ट्रांग होता है, वाइल्ड एनिमल है, फेयरलेस है, किसी से नहीं डरता और बहुत ही कॉन्फिडेंट है, क्योंकि बहुत कॉन्फिडेंटली जाके वो अपने शिकार को पकड़ता है बिना डरे। आंट के बिल्कुल ऑपोजिट है उनके टाइगर्स। टाइगर्स बहुत बोल्ड क्रीचर्स होते हैं, यानी किसी से डरते नहीं हैं, and are scared of none, और नन यानी किसी से भी नहीं डरते, नॉट इवन मैन यानी आदमियों से भी नहीं डरते, यानी जो हंटर्स उनको पकड़ने, उनको हंट करने आते हैं, उससे भी टाइगर्स नहीं डरते। और यहीं अगर हम आंट की बात करें तो उनकी लाइफ का जो मैन है, उनके जो हस्बैंड है, जो ये मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है, आंट उस आदमियों से डरती है। तो ये पूरी आपकी आंट जेनिफर की स्टोरी है, उनकी पूरी कहानी है। So this was all about our today's session. आज हमने flamingo बुक के सारे चैप्टर्स एंड पोएम्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करे, साथ ही साथ मैंने आपको समरीज एंड इंपॉर्टेंट वर्ड्स भी समझाए। अगर आपको पोएम से रिलेटेड कोई भी एक छोटा सा भी डाउट हो तो आप प्लीज़ मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपके डाउट्स क्लियर कर सकती हूँ। Let's check your doubts first. हाँ जी, पोएम से रिलेटेड जो भी डाउट्स हैं प्लीज़ पूछिए। अ, प्रांजल शर्मा कह रहे हैं a thing of beauty is left. A thing of beauty मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी थी, which is by John Keats, कि थिंग्स ऑफ ब्यूटी यानी नेचर की जो खूबसूरत चीज़ें होती है, जितना आप उनसे जुड़ेंगे, कुदरत से जुड़ेंगे, उतने आपके लाइफ के पेन एंड सफरिंग घटेंगे। मैंने आपको ये एक्सप्लेन कर दिया था। और किसी को पोएम से रिलेटेड डाउट्स है तो प्लीज़ आप पूछ सकते हैं। I am here. Poem chapter जो भी डाउट्स है आपको flamingo बुक से आप मुझसे पूछ सकते हैं। यस, हेलो हाय आप बाद में करिए, आप पहले पूछिए जो भी डाउट्स हैं आपके। Uh, कोई मुझसे पूछ रहा है आंट जेनिफर्स टाइगर्स की थीम क्या है? पोएम की पूरी थीम है, थीम है फ्रीडम यानी आज़ादी। आंट जेनिफर फ्रीडम के लिए, आज़ादी के लिए यर्न कर रही है, यानी कहीं ना कहीं उनके मन में इच्छा है कि मुझे आज़ाद करो, अपनी मन से, अपनी इच्छा अनुसार मैं अपनी इच्छाओं को पूरा करूं, खुल के स्ट्रेंथ के साथ अपनी लाइफ को जी पाऊँ। लेकिन वो ऐसा नहीं कर पा रही है। अपने, अपना हॉबी, अपने आर्ट वर्क को भी अंकल से डर डर के कर रही है वो। तो जो पूरी थीम है पूरी पोएम की आंट जेनिफर्स की, वो है फ्रीडम, आज़ादी चाहिए उसे जो कि उसके पास नहीं है। यस, और पूछिए।
Okay, I don't think so कि आपको यहाँ पर पोएम से रिलेटेड और कोई एक्स्ट्रा डाउट है, क्योंकि यहाँ पे सब कवर अप हो ही गया है। तो आज हमने यहाँ पे पूरे चैप्टर्स एंड पूरे पोएम्स flamingo बुक के फिनिश करे हैं। कल इसी टाइम सेम टाइम पर मैं आऊँगी और हम विस्तास बुक के सारे चैप्टर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एंड समरीज को कवर अप करेंगे। एंड डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, सब मैं कंप्लीट करा दूंगी, टेंशन लेने की वजह। जैसे flamingo कंप्लीट हुआ, विस्तास एंड राइटिंग स्किल्स वगैरह भी मैं सब करवा दूंगी। आप चाहें तो हमारे वीडियोस यूट्यूब पर, पर देख सकते हैं, वहाँ ना देखें तो हमारी वेबसाइट पर जाइए which is Magnet Brains dot com. वहाँ पे आपको हमारे सभी टॉप कोर्सेज मिल जाएंगे, E-Notes, ई बुक्स मिल जाएंगे, जिनके लिंक्स आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। सो तब तक के लिए stay tuned and bye bye.